Hello everyone, welcome to our YouTube channel audioverse. Ancient godly monarch chapter 1411 to 1420। हालांकि हेवन होल्ड दानव क्रूर था, जिससे अमर किसान अतुलनीय रूप से क्रोधित हो गए थे, यह एक तथ्य था कि राक्षस बेहद मजबूत था। ऐसा लगता है कि अफवाहें सच थीं। साधना कला जिसकी हेवन होल्ड रेस खेती करती है, वास्तव में उन्हें स्वर्ग को धारण करने में सक्षम बनाती है। यह जाति जन्मजात ईश्वर की शक्ति से पैदा हुई थी और इसे प्राचीन राक्षसों का वंशज माना जा सकता है। वे भद्दे और क्रूर थे, लंबी दूरी तक भयानक हमले करने में सक्षम थे। उनके हाथों में केवल एक चट्टान की तुलना आकाश में मंडराते हुए उल्कापिंड के समान की जा सकती है। उसी से शक्तिशाली सेबरफूल का सिर फूट गया था। सबसे पहले यह गोल्ड सन रेस का बड़ा दानव था और फिर हेवन होल्ड रेस का बड़ा दानव था। कोई आश्चर्य नहीं कि उजाड़ पहाड़ों के ये राक्षस इतने आत्मविश्वासी थे। उन्हें पूरा विश्वास था कि उनकी जीत पक्की है। इन शक्तिशाली राक्षसों को घूरते हुए अमर काश्तकारों की आंखें तेज से चमक उठीं। उन्होंने झिझक के कुछ संकेत दिखाए जब उन्होंने देखा कि हेवन होल्ड दानव अभी भी वहां खड़ा है। हम पहले ही कह चुके हैं कि यह एक चुनौती है। आप राक्षसों को इतना क्रूर क्यों होना चाहिए और सीधे हमारे विशेषज्ञों को मारना चाहिए? चूंकि यह मामला है, अगर हम विजयी होते हैं तो हम कोई दया नहीं दिखाएंगे। एक अमर सम्राट ठंडेपन से बोला। उनके पक्ष में दो अमर राजाओं की लगातार मृत्यु हो गई। अमर सम्राटों का क्रोधित होना समझ में आता था। हमारे उजाड़ पहाड़ों के राक्षस स्वभाव से क्रूर हैं, उन्हें कोई शिकायत नहीं होगी। किसी भी मामले में यदि आपके अमर लोगों के विशेषज्ञ एक भी हड़ताल का सामना नहीं कर सकते हैं तो उन्हें हमारी शैतानी जातियों द्वारा अभी या बाद में अमर लोगों से बाहर कर दिया जाएगा। एक बड़ा राक्षस घमंड से बोला। चूंकि आपने इसे इस तरह रखा है, इसलिए हमें और विनम्र होने की कोई आवश्यकता नहीं है। अमर सम्राट की अभिव्यक्ति ठंडी हो गई। उन्होंने अमर काश्तकारों की ओर देखा और बोले, आप सभी लोगों को स्थिति पहले ही देख लेनी चाहिए थी। यहाँ की प्रमुख शक्तियों में से कई सर्वोच्च कुलीन हैं, लेकिन ये राक्षस हम सभी को तिरस्कार में रखते हैं। अब समय आ गया है कि आप लोग बाहर निकलें और उन्हें उनकी जगह दिखाएं। मैं प्रत्येक शक्ति को अपने विशेषज्ञों को युद्ध में शामिल होने के लिए भेजने का सुझाव देता हूं। यह सही है। यहाँ इतने सारे सर्वोच्च कुलीनों के साथ प्रमुख शक्तियों के लिए कार्य करने का समय आ गया है। उत्तरी क्षेत्रों के अमर सम्राट बोले और सभी ने सिर हिलाया। पहले जब दो युद्ध हुए थे तब ये चोटी के जीनियस दैत्य जातियों का भी चिंतन कर रहे थे। ये वास्तव में बहुत शक्तिशाली हैं। उन बड़े से बड़े राक्षसों को छोड़कर जो बाहर नहीं निकले, केवल वे दो जो पहले लड़े थे, वास्तव में मानवता की तुलना में सर्वोच्च कुलीन वर्ग के थे। यदि उन्होंने मानव कृषकों को लापरवाही से भेजा तो उन्हें विजय प्राप्त करने का आत्मविश्वास नहीं था। हम लड़ेंगे या नहीं? यदि नहीं तो बस स्काई ब्रेक सिटी से बाहर निकलें और बकवास करना बंद करें। हम शहर को मानवता से साफ कर देंगे। हेवनहोल्ड रेस के बड़े दानव ने ठंडेपन से बात की। उसके शब्द बेहद अत्याचारी थे।
बंद करना, बेमिंग युहुआंग ने शिष्टता से बात की और उसके अंदर से ठंडी मंशा फूट पड़ी। उजाड़ पहाड़ों के ये राक्षस वास्तव में स्काईब्रेक सिटी के मनुष्यों को मारना चाहते थे। स्काईब्रेक सिटी उत्तरी क्षेत्रों की बाधा थी। वे इसे कैसे दे सकते थे? भले ही उनके पास कोई विकल्प न हो, लेकिन उन्हें वहाँ रहने वाले लोगों की रक्षा भी करनी थी। हेवनहोल्ड दानव ने बेमिंग यूहुआंग पर नज़र डाली और उसके कुरूप चेहरे पर मुस्कान आ गई। मुझे इस तथ्य से प्यार है कि मनुष्यों के बीच बहुत खूबसूरत महिलाएँ हैं। हालाँकि यह महिला बहुत ठंडी है, लेकिन इसका मांस चमकदार और कोमल लगता है। वह मेरी दासी बन जाए तो कितना आश्चर्य की बात होगी। मैं उसे तब तक खेलूँगा जब तक मेरी वासना शांत नहीं हो जाती। वह बोलते बोलते ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। दिलेर डार्क नॉर्थ अमर राजवंश के अमर सम्राटों को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। वह बदसूरत राक्षस बकवास कर रहा है। कौन जाकर राक्षस को मारेगा? हे हे हेवन होल्ड दानव अमर विशेषज्ञों की ओर देखते हुए हंसता रहा। यहाँ वास्तव में कई सुंदरियाँ हैं। कुछ शुद्ध आभा के साथ हैं और यहाँ तक कि फीनिक्स रक्तरेखा का संकेत भी है। जब हम अमर लोगों के माध्यम से अपना वध कर लेंगे तो मैं उन सभी को पकड़ लूँगा और उन्हें अपना गुलाम बना लूँगा, जिससे उनकी मौत हो जाएगी। कई विशेषज्ञों के भाव तुरंत बदल गए। बेमिंग यूहुआंग, जेडस्टेज इमोर्टल पैलेस की युवतियाँ, साथ ही दक्षिणी फीनिक्स कबीले की युवतियाँ। दक्षिणी फीनिक्स कबीले की युवतियों के पास वास्तव में असाधारण आभा थी। उन सभी के पास फीनिक्स रक्तरेखा और सुंदर रूप था, जो जेडस्टेज पैलेस की सुंदर युवतियों के साथ मिलकर एक सुंदर दृश्य बनाता था। पवित्र उत्तराधिकारी मिंग्यू, मुझे उसे मारने दो। एक पवित्र युवती बोली। नानफेंग मिंग्यू ने भौहें चढ़ाई, ये बड़े राक्षस बेहद शक्तिशाली हैं। आपके लिए उसके खिलाफ लड़ना कठिन होगा। वह हल्के से महसूस कर सकती थी कि प्रत्येक प्रमुख शक्ति के पूर्ण शिखर पर केवल प्रतिभाएँ ही इन राक्षसों से लड़ने में सक्षम होंगी। अन्य सभी बस मौत को दावत दे रहे होंगे। इस स्वर्गीय दानव के पास ही जन्मजात दिव्य शक्ति थी, एक प्रतिभा जो उसे स्वर्ग द्वारा दी गई थी। क्या प्रारंभिक अवस्था का अमर राजा पहले बहुत अहंकारी नहीं था, यह कहते हुए कि वह समान साधना स्तर के लोगों की सभी चुनौतियों को स्वीकार करेगा। अब जब फीनिक्स युवतियों को अपमानित किया जा रहा है तो अब तक कोई उनके लिए खड़ा क्यों नहीं हुआ? स्काईमिस्ट इमोर्टल एम्पायर के एक विशेषज्ञ ने ठंडेपन से बात की, स्पष्ट रूप से कुछ इशारा किया। आदित्य के समकक्ष अमर राजा साम्राज्य के प्रारंभिक चरण में एक साधना आधार था। यह सच था कि आदित्य उन्हें चुनौती देने के लिए मंच पर आ सकते थे। आदित्य ने केवल ऊपर देखा और देखा कि प्रतिद्वंद्वी तलवार संप्रदाय के एक तलवार कृषक ने ठंडेपन से कहा, यह सही है। वह पहले बहुत अहंकारी था। अब जबकि राक्षस हमें इस हद तक उकसा रहे हैं तो क्या वह अब भी कार्रवाई नहीं करेगा? मैं शुरू में चुने गए दूसरे स्वर्ग को मौका देना चाहता था। चूँकि कोई भी बाहर निकलने को तैयार नहीं है, मैं तब कार्रवाई करूँगा। आदित्य ने बाहर कदम रखा और जारी रखा, उन लोगों के लिए जो केवल अपने शब्दों से लड़ने की हिम्मत करते हैं, अब खुद को शर्मिंदा करने की आवश्यकता नहीं है। लड़ना है तो बस लड़ो। दूसरों को उकसाने की क्या बात है?
स्काईमिस्ट इमोर्टल एम्पायर और पैरागॉन स्वॉर्ड संप्रदाय ने वास्तव में हमारे अमर स्थानों के लिए चेहरा खो दिया है। जैसे ही वह बोल रहा था, वह युद्ध के मंच पर निकल गया। उनके शब्द जो एक भारी उपहास से भरे हुए थे, ने दोनों शक्तियों के भावों को अतुलनीय रूप से बर्फीला बना दिया। हालाँकि जब उन्होंने दानव की शक्ति के बारे में सोचा तो वे जल्द ही शांत हो गए। जो भी हो, उन्हें उम्मीद थी कि राक्षस उसे मारने में सक्षम होगा। यह हेवनहोल्ड दानव बेहद क्रूर था, जो अपने विरोधियों को हर वार से मारने की कोशिश कर रहा था। यह स्वाभाविक रूप से सबसे अच्छा होगा यदि वह आदित्य को मार सके। उन्हें आदित्य का समर्थन करने वाली शक्तियों से बदला लेने की आवश्यकता नहीं होगी यदि वह एक राक्षस द्वारा मारा गया था। युहुआंग, चूँकि इस दानव ने तुम्हारा अपमान किया है, इसलिए मैं स्वाभाविक रूप से तुम्हारे लिए उसे मार डालूँगा, आदित्य बेमिंग युहुआंग से बात करना नहीं भूले। यह महिला एक अमर सम्राट थी और बेहद शक्तिशाली थी। इसके अलावा उसने आदित्य के साथ कुछ भाग्य साझा किया और वे दोनों उस पुराने अमर सनक के आधे शिष्य थे। वह उसके द्वारा दबाना नहीं चाहता था, इसलिए उसने उसे छेड़ना चुना। इसे उनके रिश्ते को और करीब लाने वाला भी माना जा सकता है। यह कमीने बेमिन युहुआंग ने अपने चेहरे पर ठंडे भाव के साथ आदित्य को देखा। उन्होंने वास्तव में जनता के सामने यह बात कही थी, मानो यह संकेत दे रहे हों कि उनका रिश्ता असाधारण है। जैसा कि अपेक्षित था, बहुत से लोगों ने इस समय बेमिन युहुआंग की ओर रुख किया, जिससे वह चुपचाप अपने दांत पीस रही थी। यह बंदा इतना बेशर्म कैसे हो सकता है? युहुआंग, तुम्हें स्थानांतरित होने की कोई आवश्यकता नहीं है। हमारे रिश्ते को देखते हुए मैं स्वाभाविक रूप से आपके लिए अपना सर्वश्रेष्ठ करूँगा, आदित्य ने आगे कदम बढ़ाया और हेवनहोल्ड दानव को ठंडेपन से देखा। बदसूरत, तुम योहुआंग का अपमान करने की हिम्मत करते हो? तुम उसके लिए मरोगे। स्वर्गीय दानव मुस्कुराया। उसने आदित्य को घूरते हुए कहा, फिर भी एक और जो मौत के लिए उत्सुक है। जब लोग उन्हें बदसूरत कहते थे तो उन्हें इससे नफरत हो जाती थी। इसलिए वह इस समय बहुत गुस्से में था। भयानक राक्षसी क्यूई के रूप में बड़े राक्षस को पकड़ लिया गया, जो एक शिलाखंड में परिवर्तित हो गया, जिसे उसने आदित्य की ओर फेंक दिया। एक गड़गड़ाहट की गड़गड़ाहट सुनाई दी, जो किसी भी चीज़ को नष्ट करने में सक्षम थी, यह भावना देते हुए कि अगर वह उसके संपर्क में आया तो एक मध्य चरण का अमर राजा भी मर जाएगा। आदित्य से एक भयानक दिव्य प्रकाश फूट पड़ा। उसने अपनी मुट्ठी उठाई और बोल्डर को चकनाचूर करते हुए मुक्का मारा। हालाँकि बड़ा दानव नहीं रुका। उसने पत्थर फेंकना जारी रखा और उनमें से प्रत्येक आकाश से गिरने वाले उल्का की तरह था। उनका शरीर विशाल हो गया, जिससे आदित्य बेहद छोटे लगने लगे। अंतरिक्ष से टकराने वाले बोल्डर अंतरिक्ष को चकनाचूर कर देते हैं। आदित्य इसके खिलाफ असहाय लग रहा था और निश्चित रूप से हमलों की इस झड़ी में मर जाएगा। कितने मज़बूत आदित्य का हृदय द्रवित हो उठा। जैसा कि प्राचीन युग के एक बड़े दानव से अपेक्षा की जाती है।
उनकी जन्मजात स्वर्गीय दिव्य शक्ति प्रतिभा वास्तव में भयानक थी। आकाश में ताड़ के निशान भरते ही आदित्य ने अपनी कानून ऊर्जा छोड़ी। आकाश ने रंग बदल दिया क्योंकि ताड़ के निशान उल्का जैसे शिलाखंडों को चकनाचूर कर देते थे, उन्हें शून्य में कुचल देते थे। बूम, यह देखकर बड़ा दानव बाहर निकल आया। जैसे ही उसने सीधे फायर किया, उसके हाथ में एक भयानक धनुष दिखाई दिया। चलाए गए बाण आसुरी शक्ति से बने थे और अतुलनीय रूप से तेज और क्रूर थे, जो आदित्य को ज़मीन पर गिराना चाहते थे। बेकार आदित्य दहाड़ा। जैसे ही उसकी ऊर्जा आगे बढ़ी, परमेश्वर का हाथ सक्रिय हो गया। शैतान की भयानक लहरें बेतहाशा मथती हैं, न्यायपालिका की बिजली की धारियाँ बनती हैं, न्याय के शक्तिशाली द्वारा संवर्धित होते हैं क्योंकि उन्होंने तीरों को टुकड़ों में उड़ा दिया। गड़गड़ाहट आदित्य का शरीर अपने प्रतिद्वंद्वी के समान आकार में फैल गया। जैसे ही उसकी ताकत आसमान में उठी, वह बाहर निकल गया। तो क्या हुआ यदि आप एक प्राचीन राक्षसी जाति से हैं? आप सभी पर समान रूप से हावी रहेंगे। आदित्य की आँखों में कत्ल का इरादा चमक उठा। वास्तव में वह पहले से ही इस बड़े राक्षस के शब्दों से क्रोधित था। हालाँकि वह मरने वाले दो अमर राजाओं से परिचित नहीं था, लेकिन उनकी मृत्यु ने उसके क्रोध को भड़का दिया था। किए गए अपमानों के अलावा, साथ ही निर्दोषों के वध के अलावा अगर इन राक्षसों ने स्काईब्रेक सिटी पर कब्जा कर लिया तो आदित्य पहले से ही इन राक्षसी जानवरों को एक कठोर सबक देने की तैयारी कर रहे थे। भगवान के हाथ से संचालित हथेली के निशान ने सब कुछ चकनाचूर कर दिया, लेकिन स्वर्ग के दानव ने अवहेलना की और हिंसक रूप से वापस लड़े, जिससे आदित्य के कुछ हमले बिखर गए। हालाँकि इस समय विनाशकारी प्रकाश के साथ बहने वाली विनाश की एक विशाल हथेली आकाश और पृथ्वी को हिलाने में सक्षम असीम शक्ति वाले दानव की ओर बढ़ी। बड़े दानव ने उपहास किया। उनकी जन्मजात दैवीय शक्ति के साथ ऐसा कोई आक्रमण नहीं था जिसे उन्होंने प्रत्यक्ष रूप से प्राप्त करने का साहस न किया हो। बूम जैसे ही हथेली की छाप उतरी, ऊर्जा की प्रचंड तरंगें निकली, जिससे दानव का शरीर कांपने लगा। एक क्षण बाद वेदना की कराह सुनाई दी क्योंकि दानव ने खून की खांसी की। उसके पैर नरम हो गए क्योंकि उसके सभी आंतरिक अंग उस हथेली के प्रहार के प्रभाव से उखड़ गए थे। विनाशकारी ऊर्जा की लहरें भी उसके भीतर प्रवाहित होने के साथ साथ उसके शरीर के आंतरिक भाग को भी तहस-नहस कर देती थीं। आदित्य ऐसे मौके को कैसे गंवाएगा? उसने तुरंत एक और अत्याचारी हड़ताल की। क्रोध और अनिच्छा से गुर्राते हुए दानव के चेहरे पर आतंक और निराशा दिखाई दी। एक क्षण बाद उसका शरीर सीधे फट गया, भीतर विस्फोट से धूल में बदल गया। अत्याचारी हेवनहोल्ड दानव वास्तव में एक मानव कृषक द्वारा इस तरह के अत्याचारी और चौंकाने वाले तरीके का उपयोग करके मारा गया था। आदित्य अपने सामान्य आकार में लौट आया क्योंकि उसकी हिंसक आभा धीरे धीरे शांत हो गई। बहुत अच्छा, अमर काश्तकारों ने प्रशंसा की। इससे पहले उनके पक्ष के दो अमर राजाओं का राक्षसों ने वध कर दिया था। अब आदित्य के प्रभुत्व को उनकी हताशा को दूर करने और स्थिति को बचाने, राक्षसों के अहंकार को कम करने में मदद करने के रूप में माना जा सकता है। दूसरी ओर सभी राक्षसों के ठंडे भाव थे क्योंकि वे आदित्य को बर्फीली दृष्टि से देखते थे, विशेष रूप से हेवनहोल्ड रेस के बड़े दानव के लिए। उसका बदसूरत चेहरा बेपर्दा हत्या के इरादे से चमक उठा। अमर लोगों के विशेषज्ञ मेघों के समान असंख्य हैं।
यह मत सोचो कि तुम सब हमें कुचल सकते हो। चूँकि आप सभी ने हमारे लोगों को मारने के लिए इस तरह के क्रूर तरीकों का इस्तेमाल किया है, हम आपको उसी सिक्के से बदला देंगे। आदित्य की दृष्टि बड़े से बड़े दैत्यों पर पड़ी। उनके शब्दों ने बड़े से बड़े राक्षसों में से एक को ज़ोर से हंसने के लिए प्रेरित किया। दिलचस्प है यह सोचने के लिए कि एक साधारण इंसान उजाड़ पहाड़ों के हम राक्षसों के सामने इतने घमंड से बोलने की हिम्मत करता है। कौन ऊपर जाकर उसे मार डालेगा? एक बड़े दानव ने ठंडेपन से पूछा। हालाँकि आदित्य ने केवल ठंडेपन से सूंघा और बोलना जारी रखा, यदि आप लोग इतने जिद्दी हैं तो मुझे फिर से लड़ने के लिए आने में कोई आपत्ति नहीं है। बोलने के बाद वह मंच से चले गए। आखिरकार यह एक ऐसी लड़ाई नहीं थी जिसे अकेले उसके द्वारा लड़ा जाना चाहिए था, बल्कि यह अमर लोगों की प्रमुख शक्तियों से संबंधित लड़ाई थी, जो उजाड़ पहाड़ों के बड़े राक्षसों के खिलाफ लड़ रही थी। प्रारंभिक चरण के अमर राजा के बीच वह अजय हो सकता है, लेकिन अगर उसने अकेले ही सभी राक्षसों का वध कर दिया तो वह बस मौत को दावत दे रहा होगा। चूँकि इन दैत्यों ने यह कहने का साहस किया कि वे अमर लोगों पर आक्रमण करेंगे, कोई भी बहुत अच्छी तरह से कल्पना कर सकता है कि वे कितने भयानक हैं। स्काईमिस्ट इमॉर्टल एम्पायर और पैरागॉन स्वॉर्ड संप्रदाय के लोग उसे बाहर निकालने की कोशिश कर रहे थे, चाहते थे कि वह लड़ाई के लिए बाहर आए। ज़ाहिर है, वे चाहते थे कि वह राक्षसों के खिलाफ लड़ाई में मर जाए। इस तरह भले ही अंत में उसकी मृत्यु न हुई हो, बहुत सारे राक्षसों को मारकर वह निश्चित रूप से इन सभी बड़े राक्षसों का अपमान करेगा। यदि वह वास्तव में अकेले लड़े जबकि अन्य अमर लोगों ने कार्य नहीं किया तो इन राक्षसों के मन में लक्ष्य निश्चित रूप से वह अकेला होगा। यह स्काईमिस्ट इमोर्टल एम्पायर और पैरागॉन तलवार संप्रदाय की योजनाओं के अनुरूप होता। मौत को प्रणाम करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आदित्य को पूरा विश्वास था कि अगर ये सभी राक्षस उसकी जान चाहते हैं तो लोगों का यह समूह न केवल एक तरफ़ खड़ा हो जाएगा, बल्कि वे उसकी पीठ में छुरा भी मार सकते हैं। केवल इन बड़े राक्षसों से मिलकर लड़ना ही सही रास्ता होगा। भाई किन की ताकत को देखते हुए आप कुछ और लड़ाइयाँ क्यों नहीं लड़ते और दिखाते हैं कि इन राक्षसों का वध करके हमारा पक्ष कितना प्रभावशाली है, हमारे लिए गौरव प्राप्त कर रहा है, जैसा कि अपेक्षित था। जैसे ही आदित्य मंच से नीचे उतरे, स्काईमिस्ट अमर साम्राज्य का एक अमर राजा बोला, हाँ, क्या ऐसा हो सकता है कि भाई किन हमारे अमर लोगों के लिए प्रयास करने को तैयार नहीं है? पैरागॉन तलवार संप्रदाय के एक विशेषज्ञ शामिल हुए। आदित्य ने अपनी निगाहें घुमाई और बोलने वाले व्यक्ति की ओर ठंडी दृष्टि से देखा। पहले आप ही थे जिन्होंने मुझे युद्ध के लिए उकसाया। अब जबकि मैं एक जीत चुका हूँ, तुम लोग अब भी ऐसी बातें कह रहे हो। आप चाहते हैं कि मैं अकेला ही उजाड़ पहाड़ों के सभी राक्षसों से लड़ूं। यदि ऐसा है तो अमर लोकों में विद्यमान तुम दोनों का क्या उपयोग है? स्काईमिस्ट इमॉर्टल एम्पायर और पैरागॉन स्वॉर्ड संप्रदाय अपने विघटन की घोषणा क्यों नहीं करते हैं और इसके बजाय मेरे हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय में शामिल हो जाते हैं? अगर आप लड़ाई जारी नहीं रखना चाहते हैं तो इसे भूल जाइए। भाई किन आपके शब्द इतने भद्दे क्यों हैं? किसी ने व्यंग्यात्मक ढंग से कहा। यह केवल उसकी बात नहीं लगती है है ना? कुछ ऐसे थे जो अब यह सुनना सहन नहीं कर सकते थे। जो व्यक्ति बोला वह जेडस्टेज इमोर्टल पैलेस की पवित्र युवती थी। उसने स्काईमिस्ट इमोर्टल एम्पायर और पैरागॉन तलवार संप्रदाय की दिशा में नज़र डाली। राक्षस हमारी आँखों के ठीक सामने हैं, लेकिन आप लोग अभी भी अस्थायी रूप से अपनी शिकायतों को नहीं भूल सकते हैं।
क्या पूरब की शक्तियाँ इस हद तक गिरी हैं? स्किमिस्ट इमोर्टल एम्पायर और पैरागॉन तलवार संप्रदाय के लोगों के चरित्र वास्तव में निराशाजनक हैं। एक अन्य व्यक्ति ने इन लोगों के व्यवहार को हे दृष्टि से देखकर उनका उपहास उड़ाया। माना जा सकता है कि आदित्य ने उनकी निराशा को दूर करने में उनकी मदद की थी, फिर भी ये दोनों शक्तियाँ अभी भी एक आंतरिक संघर्ष का कारण बनना चाहती थीं, चाहती थीं कि आदित्य युद्ध में मर जाए। पर्याप्त सौ शोधन संप्रदाय के एक अमर सम्राट ने कहा, उजाड़ पहाड़ों के राक्षसों के सामने खुद को मूर्ख बनाना बंद करो। हम पहले ही इस बात पर सहमत हो गए थे कि प्रत्येक प्रमुख शक्ति चुनौती की लड़ाई में लड़ने के लिए विशेषज्ञों को भेजेगी। चूँकि आदित्य पहले ही लड़ चुके हैं, आइए पूर्वी क्षेत्रों से शुरू करते हैं। आगे और कौन युद्ध करने जा रहा है? कई लोगों की निगाहें पैरागॉन स्वॉर्ड संप्रदाय और स्काईमिस्ट इमोर्टल एम्पायर की ओर मुड़ गईं। इन दोनों शक्तियों के भाव जम गए। किसी ने ठंडी सूंघी, लेकिन इस समय पैरागॉन तलवार संप्रदाय से एक आकृति निकल गई। इस मनुष्य का साधना आधार भयानक था, अमर राजा साम्राज्य के मध्यचरण के चरम चरण में। वह साधारण वस्त्र पहने हुए था और उसकी भौहें तलवार की तरह नुकीली थीं। किसी की साधना से व्यक्ति का व्यवहार बदल जाएगा। उनका पूरा असर एक न म्यान और न टूटने वाली तलवार की तरह था। जैसे ही वह बाहर निकला, असीम तलवार क्यूई उससे निकली, साथ ही तीक्ष्णता का एक भयानक भाव भी। पैरागॉन स्वॉर्ड संप्रदाय के कई लोगों की निगाहें इस आदमी को घूरते हुए श्रद्धा से भर गईं। ज़ाहिर है, यह एक असाधारण आंकड़ा था। इस समय के आसपास अमर क्षेत्र में सभी प्रमुख शक्तियों के विशेषज्ञ यहाँ एकत्र हुए हैं और अब जब हम उजाड़ पहाड़ों के राक्षसों के खिलाफ सामना कर रहे हैं तो उनमें से कुछ वास्तव में शिखर पर सर्वोच्च प्रतिभाएँ बाहर निकल जाएँगी, खुद को सबके सामने दिखाएँगे। नानफेंग मिंग्यू धीमी आवाज़ में बोले। आदित्य पहले ही लौट चुका था और उसकी बातें सुनकर उसने अपना सिर हिला दिया। केवल अमर सम्राटों के पास प्रसिद्धि का एक स्तर होगा जिसने उनके नाम को अमर लोकों में जाना। किसी अमर राजा का इतना प्रसिद्ध होना बहुत दुर्लभ था। आखिरकार अमर क्षेत्र बहुत विशाल थे और इस बार प्रमुख शक्तियों में से कुछ असाधारण व्यक्ति यहाँ अपना चेहरा दिखा रहे होंगे। यह आदमी पैरागॉन तलवार संप्रदाय के अमर राजाओं में एक सर्वोच्च चरित्र है। उसका नाम शांगुआंग जियानी है और वह पवित्र अकादमी का छात्र भी है, नानफेंग मिंग्यू ने कहा। आदित्य ने सिर हिलाया। उस समय शायद नानफेंग मिंग्यू ने भी भयभीत अकादमी में साधना की थी और उन सर्वोच्च अमर राजाओं में से कुछ के नाम सीखे थे जो वहाँ भी साधना कर रहे थे। प्रतिद्वंद्वी तलवार संप्रदाय के शांगगुआंग जियानी मंच पर चढ़े। फिर उसने अपनी आँखें बंद कर लीं, पल के सन्नाटे में डूब गया। इस दृश्य ने सभी को यह महसूस कराया कि वह वास्तव में कितना भयानक था। सभी राक्षसों की आँखें चमक उठीं। इस बार अमर क्षेत्र वह थे जिन्होंने सबसे पहले एक प्रतिभागी को भेजा था। यदि राक्षस इस व्यक्ति की ताकत का निरीक्षण करना चाहते हैं तो उन्हें सावधानी से चुनना होगा कि किसे भेजना है। इस शांगुआंग जियानी ने उन्हें खतरा महसूस कराया। बूम एक ताउती अंतः बाहर निकल आया, अतुलनीय रूप से भयानक और एक भयानक आभा बिखेर रहा था। यह एक बहुत प्रसिद्ध प्राचीन जानवर था। हालाँकि वह अब मनुष्य के रूप में था, उसकी आँखों की स्थिति बहुत नीची थी। यदि वह अपने राक्षस रूप में होता तो उसकी आँखें उसके कांख के नीचे स्थित होती।
ताओती ने एक कम गर्जना भरी दहाड़ निकाली जैसे उसकी आँखों के भीतर लालच का एक रूप टिमटिमा रहा था। हालाँकि शांगगुआंग जियानी ने अभी भी अपनी आँखें बंद कर रखी थीं। यह ऐसा था जैसे वहाँ खड़े होकर ही वह पूरी दुनिया में अकेला था। गड़गड़ाहट ताओती ने ज़मीन पर पटक दिया। वह खतरे को भांप गया और अपने असली रूप में लौटने का फैसला किया। एक क्षण बाद भीड़ के सामने एक अतुलनीय रूप से विशाल और भयानक जानवर प्रकट हुआ, जो चरम सीमा तक भयानक था। टकराना ताओती के प्लेटफॉर्म में प्रवेश करते ही एक और तेज आवाज़ गूंजी। वह आगे बढ़ा और सभी की दृष्टि से ऐसा लग रहा था कि शांगगुआंग जियानगी तुरंत मर जाएगा। हालाँकि उसी क्षण असीमित मात्रा में तलवार ची ने अचानक पूरे स्थान को घेर लिया। उनकी तलवार का इरादा ईथर और निराकार था, जो इस अंतरिक्ष में हर जगह मौजूद था। शांगगुआंग जियानी उसका असली नाम नहीं था। बाद में लोगों ने उन्हें यह नाम दिया। जियानी जियानी। वह सिर्फ़ एक तलवार के वार से लोगों को मार सकता था। ची ची ची। तलवार के इरादे से क्षेत्र में बाढ़ आ गई। प्रकाश के एक मंद प्रभामंडल ने शांगुआंग जियानी को घेर लिया। आसन्न कयामत की भावना को भांपते हुए ताओती ज़ोर से चिल्लाया। जैसे ही वह शांगगुआंग जियानी की ओर बढ़ा, उसका हमला और भी हिंसक हो गया। गर्जन एक तेज आवाज़ सभी के कानों में चुभ गई, जिसने भी सुना उसके भीतर के अंग कांप उठे। हालाँकि शांगगुआन जियानी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। वह हमेशा की तरह वहीं खड़ा रहा और ताओती की तीखी चीखों के कारण उसके शरीर में कंपन के बावजूद अभी भी शांत था। वाई आई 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 और भी तीखी चीख निकली। अभी क्षेत्र में तलवार का इरादा अचानक अनगिनत नरम और लचीली तलवारों में तब्दील हो गया, जो ताओती के चारों ओर बड़ी तेज़ी से चक्कर लगा रही थी। तलवारों ने आक्रमण नहीं किया, लेकिन अनगिनत तलवारें बनने लगीं और क्षेत्र में तलवारों का पराक्रम अत्यधिक बढ़ गया। तलवारों की एक दुनिया तब बनी जो ताओती को पूरी तरह से घेरना चाहती थी। ताओती गुस्से में चिल्लाया, लेकिन तलवार का इरादा पूरी तरह से ईथर था, उसके लिए तलवार की ताकत को खत्म करने का कोई रास्ता नहीं था। क्षेत्र में तलवार उसके साथ साथ चली और मज़बूत और मज़बूत होती गई। और जब यह अंत में चरम शिखर पर पहुँच गया तो तलवारें एक जेल बन गईं, जिसने विशाल ताओती को पूरी तरह से घेर लिया। गर्जन ताओती ने तलवार जेल के भीतर एक भयानक दहाड़ सुनाई। उसने शांगुआंग जियानी की ओर बढ़ना जारी नहीं रखा, बल्कि मुड़ने और भागने का विकल्प चुना। हालाँकि इस समय शांगगुआंग जियानी अंत में चले गए। उसके शरीर से तलवार की रोशनी की एक देदीप्यमान किरण निकली और जैसे ही वह बाहर निकला, लाखों तलवारें फट गईं, जिससे अनगिनत तीखे टुकड़े हो गए जो खुद को ताओती के शरीर में दफन कर गए। एक पल में ताज़ा खून आसमान से फूट पड़ा। बहुत तेज़ी से ताओती के विशाल शरीर को एक एक करके काट दिया गया, जब तक कि वह पूरी तरह से गायब नहीं हो गया। क्षेत्र में तलवार का इरादा धीरे धीरे उसके लंबे समय बाद समाप्त हो गया। अमर काश्तकारों की आँखें सब चमक उठीं। कितनी प्रबल युद्ध क्षमता है। ऐसा लगता है कि अमर लोगों की प्रमुख शक्तियों ने वास्तविक रूप से कार्य करने का फैसला किया और अपने सबसे मज़बूत अभिजात वर्ग को बाहर निकलने की अनुमति दी। कई बड़े राक्षसों के हाव भाव देखने में बेहद भद्दे थे। वे वास्तव में मानवता द्वारा दबा दिए गए थे। अभी दो जीत और दो हार हुई थीं।
उन्हें कोई फ़ायदा नहीं हुआ। और कौन युद्ध के लिए कदम उठाना चाहता है, बैज ने शांति से बात की। केवल यह देखने के लिए कि इस समय इविल गॉड रेस का एक व्यक्ति बाहर चला गया। वह अपनी जाति का एक सर्वोच्च विशेषज्ञ था। उसने मंच पर कदम रखा और अपने विरोधियों को खुद को मौत के घाट उतारने का इंतज़ार किया। इस बार समान स्तर की साधना के साथ स्काईमिस्ट अमर साम्राज्य के अमर राजाओं में से एक ने कदम रखा। इविल गॉड रेस के राक्षसों ने सबसे बुरे प्रकार की ऊर्जा का अभ्यास किया, विनाश, जहर, शरण, घबराहट, भ्रम और नियंत्रण। हालाँकि स्काईमिस्ट का अमर राजा मज़बूत था, फिर भी वह अंतः इविल गॉड रेस के दानव के तहत एक भयानक मौत मर गया, जिसे सीधे अंत में निगल लिया गया। मानवीय पक्ष से प्रमुख शक्तियों के अभिजात वर्ग क्रमशः उजाड़ पर्वत के भयानक बड़े राक्षसों के खिलाफ मेल खाते हुए बाहर निकल गए। दोनों तरफ़ जीत और हार थी, लेकिन उजाड़ पहाड़ों के राक्षस वास्तव में भयानक थे। लड़ने के लिए कदम बढ़ाने वालों में से प्रत्येक के पास भयानक जन्मजात क्षमताएँ और प्रतिभाएँ थीं। आखिरकार वे उजाड़ पहाड़ों के शाही गुटों में से थे। हालाँकि मनुष्यों के कुछ असाधारण चरित्र भी थे। अकेले शांगगुआंग जियानी ही अतुलनीय रूप से शक्तिशाली थे। शूटिंग सन अमर साम्राज्य में एक अत्यंत बलशाली अमर राजा भी था जो अपने द्वारा चलाए गए प्रत्येक तीर से किसी की जान ले सकता था। एक अन्य सर्वोच्च विशेषज्ञ सेनलुओ अमर साम्राज्य से थे। उसका डोमेन नरक असुर डोमेन था, जिसमें असीम ताकत थी। लेकिन फिर भी अंत में बड़े राक्षसों के पास अभी भी लाभ था। लेकिन इसके बावजूद उनके लिए एक स्पष्ट और पूर्ण जीत हासिल करना आसान नहीं होने वाला था। कुछ समय के बाद, पर्याप्त, आप लोगों ने जितना जीता उससे कहीं अधिक खोया है। क्या यह आप सभी के लिए हमें स्काई ब्रेक सिटी देने का समय नहीं होना चाहिए? मादा दानव बैज ने ठंडेपन से बात की, जबकि उत्तरी क्षेत्रों के अमर सम्राटों ने उत्तर दिया, लड़ाई अभी समाप्त नहीं हुई है। इससे पहले हमारे अमर लोगों के उन कुलीन प्रतिभाओं के लिए वे अभी भी लड़ाई जारी रख सकते हैं। क्या ऐसा हो सकता है कि आप सभी मानते हैं कि वे हमारी राक्षसी जातियों के सबसे मज़बूत चरित्रों के खिलाफ खड़े हो सकते हैं? फीरोक जाति के एक सर्वोच्च विशेषज्ञ ने शानदार ढंग से बात की। अगर हम कोशिश नहीं करेंगे तो हमें कैसे पता चलेगा? अमर सम्राट ने उत्तर दिया। उसने महसूस किया कि चूँकि ये राक्षस मनुष्यों को स्काई ब्रेक सिटी से इतनी जल्दी बाहर निकालना चाहते थे, इसलिए निश्चित रूप से कुछ बड़ा होने वाला है। इस वक्त आदित्य ने टेंशन लिया। उसने एक बार फिर लिटिल रास्कल द्वारा संकेत महसूस किया। लगभग उसी क्षण बैच की अभिव्यक्ति बदल गई। वह फिर बोली, यदि आप अभी भी मना करते हैं तो हम केवल अपना हमला शुरू कर सकते हैं। जैसे ही उसकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, उसके पीछे के सभी राक्षसों ने दहाड़ और चीख निकाली, जिससे यह पूरा स्थान कांपने लगा। और इस समय उजाड़ पहाड़ों के भीतर एक निश्चित क्षेत्र में वहाँ का आकाश अचानक रंग बदल गया क्योंकि ज़मीन पर गड्ढे दिखाई दिए। राक्षसी ची का एक अत्यधिक शक्तिशाली उछाल हवा में उठ गया, एक विशाल क्षेत्र में व्याप्त हो गया। इस स्थान में राक्षसी जातियों की संख्या सहित बाहर के लोगों की तुलना में और भी अधिक राक्षस प्रतीत होते थे।
वास्तव में यहाँ की जातियाँ बाहर की जातियों की तुलना में और भी मज़बूत थीं जो अमर काश्तकारों से लड़ रही थीं। अगर अमर काश्तकारों ने यह देखा होता तो वे निश्चित रूप से बेहद चौंक जाते। निर्जन पर्वतों के भीतर एक निश्चित स्थान में यहाँ का स्थान अलग अलग विभाजित होता प्रतीत हो रहा था क्योंकि एक मौलिक आभा ने क्षेत्र को व्याप्त कर दिया था, इतना शक्तिशाली कि यह अकल्पनीय था। अनगिनत राक्षसों की निगाहें तेज से चमक उठीं क्योंकि वे पलट गए और उनके शरीर कांपने लगे। निचले स्तर के अनगिनत राक्षस दंडवत करते हुए कांप रहे थे। उनकी आँखों में एक गहरी श्रद्धा के साथ साथ डर के संकेत भी देखे जा सकते थे। यह ऐसा था कि आगे जो होने वाला है, वह निश्चित रूप से बहुत भयानक होगा। उस स्थान पर आकाश में दरारें दिखाई देने लगीं। जैसे ही पृथ्वी विभाजित हो गई, दरारों की लंबी कतारें बन गईं जो लगातार बाहर की ओर फैली हुई थीं। अंतरिक्ष में दरारों की गहराई में आदिम काल से एक प्रकाश देखा जा सकता था और यह प्रकाश तेज़ी से तेज हो गया क्योंकि क्षेत्र में गड़गड़ाहट अधिक गंभीर हो गई थी। इस समय अनगिनत प्राचीन बड़े राक्षस एक साथ इकट्ठे हुए, वे सभी अपने वास्तविक रूपों में वापस लौट रहे थे। उनमें से एक एक बड़ा राक्षस था जिसके नौ सिर थे, जो एक अत्याचारी आभा को बाहर निकालते हुए भयानक भयानक आँखों के जोड़े के साथ था। अभी उसका शरीर सुनहरी रोशनी से जगमगा रहा था और उसकी आभा इतनी भयावह हो गई थी कि उसके आसपास के किसी भी अन्य राक्षस ने उसकी नज़र से मेल खाने की हिम्मत नहीं की। अजीब तरह से इस नौ सिर वाले बड़े राक्षस के कंधे पर एक छोटे से राक्षस की बर्फसफेद आकृति देखी जा सकती थी। इस छोटे दानव की आँखें उत्सुकता से चमक उठीं क्योंकि यह किसी को टेलीपैथिक रूप से संकेत भेजते समय जो कुछ भी हो रहा था उस पर विचार कर रहा था। इस छोटे से साथी के अलावा वास्तव में एक और सिंदूरी पक्षी था जो लाल रंग का था। क्योंकि नौ सिरों वाले बड़े दानव का आकार बहुत बड़ा था, एक पहाड़ के समान, जिससे यह छोटा साथी और सिंदूर पक्षी बेहद छोटा और अप्रासंगिक लग रहा था, उस बिंदु तक जहाँ वे लगभग दूसरों द्वारा उपेक्षित थे। ऐसा कॉम्बिनेशन देखने में वाकई बहुत अजीब था। वरिष्ठ, क्या डेमोंगोड पर्वत वास्तव में मौजूद है? लिटिल रास्कल की बचकानी आवाज़ सुनाई दी, वह उस विशाल नौ सिर वाले बड़े राक्षस से बात कर रहा था। सहज रूप में बैस भविष्यवाणियाँ करने में भी सक्षम हैं। वे थोड़े समय के लिए स्वर्गीय भाग्य के पर्दे के माध्यम से शिकार करने में सक्षम हैं और हमारे बीच के बैज ने पहले ही भविष्यवाणी कर दी है कि हमारे उजाड़ पहाड़ों में उथल पुथल होगी और साथ ही यह तथ्य भी होगा कि डेमोंगोड पर्वत फिर से प्रकट होगा। कई प्रकार के भयानक सर्वोच्च राक्षस प्रकट होंगे, जिससे हमारी उजाड़ दस हज़ार पर्वत श्रृंखला की ताकत दूसरे स्तर तक बढ़ जाएगी। वह महादानव बोला। लिटिल रास्कल ने अपनी आँखें झपकाई तो क्या यह सच्चा दानव पर्वत है? कितना चौंकाने वाला है, क्या भीतर कोई खजाना है? क्या होगा अगर मनुष्य भी उन्हें प्राप्त कर सकते हैं? क्या मनुष्य? यह डिमोनगोड पर्वत हमारी उजाड़ दस हज़ार पर्वत श्रृंखला का पवित्र स्थान है और हर अनगिनत वर्षों में केवल एक बार दिखाई देता है। एक बार जब यह प्रकट हो गया तो दुनिया में बड़े परिवर्तन दिखाई देंगे और पूरे उजाड़ पर्वत को प्रभावित करने वाली हलचल मच जाएगी। इंसानों के यहाँ आने का क्या फ़ायदा? वे केवल हमारे पवित्र पर्वत की प्रतिष्ठा को धूमिल करने का कार्य करेंगे। इसलिए मैं वास्तव में आशा करता हूँ कि वे साथी स्काई ब्रेक सिटी से मानवता को बाहर निकाल सकते हैं। वे मनुष्य बहुत चालाक हैं और उनमें कई शक्तिशाली विशेषज्ञ हैं।
उन्हें विदा करना आसान नहीं होगा। नन्हे साले की आँखें टिमटिमा उठीं। हम तुम सही हो। मनुष्य स्वभाव से चालाक और लालची होते हैं और अगर उन्हें इसके बारे में पता चलता है तो वे निश्चित रूप से पवित्र दानव पर्वत का लालच करेंगे। उन्हें बाहर करना इतना आसान नहीं है, लेकिन हमें कोशिश करनी होगी। तो क्या हुआ अगर उन्होंने हम पर हमला करने की कोशिश की? यदि वे वास्तव में उजाड़ पहाड़ों में प्रवेश करने का साहस करते हैं तो हम इस स्थान को उनकी कब्रगाह बना देंगे, वे केवल आ सकते हैं और छोड़ नहीं सकते। भविष्य में हम मनुष्यों को इस दुनिया के राजाओं के रूप में प्रतिस्थापित करते हुए अमर लोगों को पार करेंगे और हर जगह को हमारी उजाड़ दस हज़ार पर्वत श्रृंखला का विस्तार बना देंगे। इस महादैत्य के वचन अत्यंत अत्याचारी थे। लेकिन स्वाभाविक रूप से उसके पास इसे वापस करने की ताकत थी। क्या ऐसा है? क्या होगा यदि कुछ मनुष्यों के पास अत्यधिक शक्तिशाली राक्षसी रक्तरेखाएँ हों? क्या यह उनके लिए उपयोगी होगा यदि वे डेमोंगोर पर्वत पर चढ़ते हैं? छोटा बदमाश बुदबुदाया। उसे इस बात की परवाह नहीं थी कि उजाड़ पहाड़ों की दानव जातियाँ कितनी मज़बूत होंगी। उससे क्या लेना देना? फ़िलहाल वह देखना चाहते थे कि उन्हें और आदित्य को किस तरह का फ़ायदा मिल पाएगा। लेकिन इस सीनियर को फॉलो करने में कोई गलती नहीं होनी चाहिए। आखिरकार वह और यह नौसिर वाला यह वरिष्ठ दानव दोनों एक ही जाति के थे और उनकी जाति जल्द ही अमर लोकों में विलुप्त होने वाली थी। उस बारे में कोई मदद नहीं मिली, सभी प्राचीन राक्षसी जातियाँ अत्यंत दुर्लभ हैं और सभी मर रही हैं। छोटा साथी, तुम क्या सोच रहे हो? मानवता के संबंध में आपको चीज़ों की परवाह करने की कोई आवश्यकता नहीं है। इस समय आपको केवल यह सोचना चाहिए कि आप अपना भला कैसे कर सकते हैं। डेमोंगोर पर्वत का प्रकट होना दुर्लभ है और हर बार ऐसा होता है, शक्तिशाली राक्षस स्तर के पात्र निश्चित रूप से पैदा होंगे। यह हमारे उजाड़ पहाड़ों को ऊपर उठने का मौका है। आपके पास सर्वोच्च श्रेणी की रक्तरेखा है और भविष्य में यदि आप एक दानव बन जाते हैं तो आप निश्चित रूप से दूसरे लोगों की ओर बढ़ेंगे और हमारे अतीत के गौरव को बहाल करते हुए हमारी तरह की खोज करेंगे। बड़े दानव की आवाज़ अत्यंत पुरानी और प्राचीन लग रही थी। इससे कोई भी यह बता सकता है कि यह नौ सिर वाला बड़ा राक्षस कितने समय तक जीवित रहा होगा। ओह, छोटे बदमाश ने जवाब दिया। हालाँकि वह अभी भी कुछ विचलित लग रहा था। आगे आगे रोशनी और तेज होती गई। आगे की दरार भरी शून्यता में शून्य के भीतर एक पर्वत की आकृति प्रकट होने लगी। क्या वह पौराणिक पर्वत है? छोटा बदमाश बुदबुदाया। महक बैस द्वारा की गई भविष्यवाणी सही थी। देव पर्वत के प्रकट होने से हमारे उजड़े पर्वतों की पवित्र भूमि प्रकट हुई। अब से राक्षसों का एक युग सामने आएगा और हम इस पूरे क्षेत्र के अधिपति होंगे। गर्जन अनगिनत राक्षसी जानवरों की दहाड़ ज़ोर से गूंजती है, क्योंकि वे आने वाले डेमोंगोर पर्वत को घूरते हैं। इसे देखने के लिए उन्होंने खुद को दंडवत किया। यह उनके उजाड़ पहाड़ों की एक किंवदंती थी, पवित्र भूमि का आना जो हर अनगिनत वर्षों में केवल एक बार दिखाई देती है।
एक प्राचीन और रहस्यमय आभा को बदलने बदलने के बीच में था। शून्य में दरार से कोई देख सकता था कि यह देव पर्वत असीम रूप से विशाल दिखाई दे रहा था, जो दूर तक फैला हुआ था। हालाँकि यह पहुँच के भीतर दिखाई दिया, यह बहुत दूर था। सभी समझ गए कि यह दानव पर्वत कितना रहस्यमयी है। जब यहाँ हलचल शुरू हुई तो पूरी उजाड़ पर्वत श्रृंखला कांपने लगी, क्योंकि पहाड़ की चोटियाँ टूटकर बिखर गईं। दूसरी ओर शून्य में दरार से प्रकाश के तंतु बाहर की ओर फैलने लगे, मकड़ी के जाले की तरह पूरी पर्वत श्रृंखला को ढकने लगे। उजाड़ पहाड़ों की बाहरी सीमा और अमर लोकों के बीच संपर्क बिंदु पर स्काई ब्रेक सिटी के बाहर यहाँ युद्ध में राक्षस और मनुष्य सभी चौंक गए थे। वे उजाड़ पर्वत की गहराई में होने वाली उथल पुथल को महसूस कर सकते थे और हालाँकि उनकी दृष्टि अवरुद्ध थी, फिर भी वे बता सकते थे कि भीतर कुछ भयानक हो रहा है। कई मानव विशेषज्ञों के भाव बदल गए, खासकर उन अमर सम्राटों के लिए। उनके चेहरे बहुत भारी थे, जबकि उन राक्षसों के लिए उनके चेहरे पर वास्तव में अधीरता के भाव थे। वे वहाँ डेमोंगोर पर्वत के अवतरण को भी देखना चाहते थे। वे पहाड़ों के भीतर अपने ही सदस्यों को चुपचाप कोस रहे थे। वास्तव में यहाँ के राक्षस अपनी अपनी जातियों के मुख्य विशेषज्ञ नहीं थे। उनके असली केंद्र सभी पहाड़ों के भीतर थे, जो डेमोंगोर पर्वत के प्रकट होने की प्रतीक्षा कर रहे थे। ये राक्षस सिर्फ अपने मिशन को पूरा करने के लिए यहाँ भेजे गए कुलीन थे। फिलहाल पूरे इलाके में हड़कंप मच गया। इन राक्षसों के पास अब यहाँ रहने का धैर्य नहीं था और उनके दिल पहले से ही उजाड़ पहाड़ों की गहराई में थे। बिल्कुल उजाड़ पहाड़ों के भीतर क्या हो रहा है? एक अमर सम्राट ने तीखी बात कही। उसे अंतः एहसास हुआ कि जो कुछ भी हो रहा था वह उससे कहीं अधिक बड़ी चीज थी जिसकी उन्होंने पहले कल्पना की थी। यहाँ के इन दैत्यों की आँखें सब टिमटिमा रही थीं, वे अब युद्ध के मूड में नहीं लग रहे थे। अमर सम्राट सभी बेहोश महसूस कर सकते थे कि इन राक्षसों को केवल उन्हें विलंबित करने के लिए यहाँ भेजा गया था। यह सबसे अच्छा होगा यदि ये राक्षस उन्हें पीछे हटा सकें, लेकिन यदि वे ऐसा नहीं कर पाते तो ठीक था। अमर लोगों के तुम लोगों को इसकी क्या चिंता है? मनुष्यों को हमारे उजाड़ पर्वतों की घटनाओं में हस्तक्षेप करने का कोई अधिकार नहीं है। लड़ाई अभी पूरी नहीं हुई है। यदि आप लोग अभी भी स्काईब्रेक सिटी से पीछे हटने से इनकार करते हैं तो मेरी राक्षसी दौड़ निश्चित रूप से सेना भेज देगी और मानव दुनिया पर आक्रमण करेगी। बैज, जो एक दानव साम्राज्ञी थी, ने ठंडेपन से बात की। वह एकमात्र पात्र थी जो शांत रह सकती थी। अन्य राक्षस पहले से ही बेहद उत्तेजित थे, प्रत्येक उजाड़ पर्वत की गहराई में वापस जाना चाहते थे। एक किंवदंती सच हो रही है, डेमोंगोर पर्वत की उपस्थिति राक्षसों के लिए एक नए युग की शुरुआत करेगी। कौन जानता है, हो सकता है कि राक्षस अपने अधीन पूरे अमर लोगों को एकजुट कर रहे हों, इस दुनिया के आधिपत्य बन गए हों। बूंद प्रकाश की कुछ किरणें फूट पड़ी। उन्होंने वास्तव में राक्षसों की उपेक्षा की और सीधे उजाड़ पहाड़ों की गहराई में चले गए। प्रकाश की ये किरणें हवा में गति करने वाले अमर सम्राट थे, उनकी गति अकल्पनीय रूप से तेज थी और वे सम्राट थे जो छाया में छिपे हुए थे। जब उन्होंने हंगामे के स्तर को महसूस किया तो वे शांत नहीं रह सके और उन्हें अपनी आँखों से देखना पड़ा कि क्या हो रहा है।
राक्षसों को घूरते हुए सत्य के प्रकाश से टिमटिमाते हुए आदित्य की आँखें तेज हो गईं। वह समझ सकता था कि उनमें अब लड़ने की इच्छा नहीं रह गई थी और वे केवल छोड़ना चाहते थे। लिटिल रास्कल लगातार संकेतों के अलावा उसे भेज रहा था। वह स्वाभाविक रूप से समझ गया कि उजाड़ पहाड़ों की गहराई में निश्चित रूप से बहुत महत्वपूर्ण बात हुई थी। जल्द ही उजाड़ पहाड़ों में एक बड़ा परिवर्तन होगा। आप लोगों का क्या मतलब है जो हमें ब्लॉक करने के लिए यहाँ रह गए हैं? वास्तव में शक्तिशाली मानव सम्राट पहले ही आपके उजाड़ पहाड़ों में घुस चुके हैं। यदि आप उन्हें ब्लॉक नहीं करना चाहते हैं तो यह हमारे साथ ठीक है। लेकिन अगर तुम राक्षसों ने इस मौके को गवा दिया तो तुम्हारे पास फिर से उठने का कोई मौका नहीं होगा और दूसरी जातियों द्वारा रौंद कर मार डाला जाएगा। आदित्य इन राक्षसों की आंतरिक भावनाओं को समझ सकता था। इसलिए उसने अपना मुँह खोला और उन्हें भड़काने की कोशिश की। यद्यपि दैत्य भी आदित्य के आशय को समझ गए थे, किंतु उनका हृदय वास्तव में शांत नहीं रह सका। क्या आप सभी वास्तव में हमें अवरोधित करने के लिए एक बाधा के रूप में यहाँ भेजे जाने के इच्छुक हैं? उन राक्षसों के लिए जिन्होंने आप सभी को यहाँ भेजा था, अब वे सभी लाभ पाने की प्रतीक्षा कर रहे हैं। आदित्य ने पड़ताल जारी रखी और उम्मीद के मुताबिक इन सभी राक्षसों के चेहरे बदल गए, अनिच्छा से भर गए। ये बड़े राक्षस कितने घमंडी थे। यद्यपि वे अपने मिशन को पूरा करने के बाद वापस लौट सकते थे, यह एक सच्चाई थी कि इन मनुष्यों से निपटना कठिन है। वे अब और इंतजार नहीं कर सकते थे और अपने उजाड़ पहाड़ों के भीतर दिखाई देने वाली पौराणिक पवित्र भूमि को देखने के लिए वापस लौटना चाहते थे। बैस साम्राज्ञी ने अपने दिल में आहें भरते हुए अपने आसपास के राक्षसों पर नजर डाली। उसने फिर आज्ञा दी, पीछे हटो। जैसे ही उसकी आवाज का स्वर फीका पड़ गया, सभी बड़े से बड़े राक्षस बिजली की गति से दौड़ते हुए उन्मादी रूप से पीछे हट गए, मानो वे अपने जीवन के लिए भाग रहे हों। वे सब के सब एक पल में गायब हो गए। ये राक्षस इतनी जल्दी में क्यों हैं? आखिर हो क्या रहा है? कुछ मनुष्य सदमे में चिल्लाए। चलो चलते हैं और एक नजर डालते हैं। मानव विशेषज्ञ सभी तेजी से आगे बढ़े, उजाड़ पहाड़ों में भी प्रवेश किया। जैसे ही वे आगे बढ़े, उन्होंने देखा कि एक अत्यंत दूर स्थान पर एक राजसी पर्वत हवा में दरारों से उतरता हुआ प्रतीत हो रहा था। इस पर्वत से दिव्य प्रकाश पूरे क्षेत्र को एक संत जैसी पवित्र आभा बिखेरता हुआ प्रतीत हो रहा था। वे राक्षस जो हमें रोकते रहे, क्या यह इस पर्वत के अवतरण के कारण था? इस नजारे को देखकर लोगों का दिल दहल जाता है। बड़ी लहरें उनके दिलों को हिला रही थीं क्योंकि वे तेजी से आगे बढ़ रहे थे। दानव पर्वत, क्या यह उजाड़ दस हजार पर्वत श्रृंखला की नंबर एक किंवदंती है? किसी ने कहा। मेरा स्वर्ग ऐसा लगता है जैसे राक्षसों के लिए एक नया युग प्रकट होने वाला है। हमारे अमर क्षेत्र जल्द ही इसके लिए हो सकते हैं। अमर लोकों के सामान्य लोग वास्तव में डेमोंगोर पर्वत को नहीं समझ सकते हैं, लेकिन अमर सम्राट, विशेष रूप से उत्तर में अमर सम्राटों के लिए, वे अभी भी इस किंवदंती के बारे में कुछ जानते थे। ऐसे प्राचीन अभिलेख हैं जिनमें कहा गया है कि अजुरे रहस्यवादी अमर क्षेत्र के लंबे इतिहास में मनुष्य और राक्षस पहले भी कई बार भिड़ चुके थे।
ऐसे मामले थे जहाँ एक शक्तिशाली दानव हर चीज़ पर हावी था, जहाँ मनुष्य कुछ भी नहीं थे, बल्कि दुखी जीवन जी रहे थे, लेकिन ऐसे भी मामले थे जहाँ मनुष्य पूरे क्षेत्र का अधिपति था, जिसमें उजाड़ पर्वत भी शामिल था। अंततः उजाड़ पर्वत अमर लोगों से अलग हो गए, जिन्हें अन्य क्षेत्रों से अलग स्थान माना जाता था। इतिहास का यह अंश असंख्य डेविल द्वीपों के बनने से भी पहले का था। अभिलेखों से भीतर दर्ज उजाड़ पर्वतों के मिथकों और किंवदंतियों को देखा जा सकता है। डेमोंगोड पर्वत की कथा सबसे प्रसिद्ध कथा थी। ऐसा कहा जाता है कि हर बार जब डेमोंगोड पर्वत प्रकट होता था तो उजाड़ पर्वत के राक्षसों के लिए एक नया युग प्रकट होता था। वे सभी एक आंतरिक विकास का आनंद लेंगे और इस बात की थोड़ी संभावना है कि एक दानव देवता का जन्म होगा, जो उजाड़ पहाड़ों को एकजुट करने में सक्षम होगा। उस समय यह निश्चित रूप से अमर लोगों के लिए एक आपदा होगी। एक बार जब एक दानव देवता का जन्म हो जाता है तो इसमें संदेह करने की कोई आवश्यकता नहीं है कि मनुष्यों के सभी क्षेत्र युद्ध की विभीषिका में नष्ट हो जाएँगे या नष्ट हो जाएँगे। पवित्र अकादमी अभी हाल ही में प्रकट हुई है और अब यहाँ तक कि उजाड़ पर्वत का डेमोंगौर पर्वत भी प्रकट हो रहा है। ऐसा लगता है कि एक हंगामा वास्तव में जल्द ही अमर लोगों को हिला देगा। मुझे आश्चर्य है कि यह भेस में आशीर्वाद है या नहीं। एक अमर सम्राट ने आ भरी। यह सही है, एक नए युग के आने के साथ अमर लोगों को शांति न जानने के लिए नियत किया गया है। आइए और देखें कि डेमोंगोर पर्वत क्या है। वे राक्षस अब उन्मादी रूप से वहाँ दौड़ रहे हैं, अब हमें कोई नहीं रोकेगा। इससे पहले उन्हें पता होना चाहिए कि पहाड़ दिखाई देगा और वे डरते हैं कि हम अमर लोगों से उनका सब कुछ बिगाड़ देंगे। मह उजाड़ पर्वत के बड़े राक्षस सभी दानव पर्वत के आगमन को दिव्यता के प्रकटन के रूप में मानते हैं। उनके हृदय एक पवित्र भक्ति के अलावा और कुछ नहीं है। अगर हम वास्तव में पहले ही भाग गए तो निश्चित रूप से युद्ध छिड़ जाएगा। कोई आश्चर्य नहीं कि केवल कुछ सम्राट उन राक्षसों में से थे जो पहले प्रकट हुए थे। ऐसा लगता है कि उनमें से अधिकांश डेमोगोड पर्वत के एक बार फिर से प्रकट होने की प्रतीक्षा कर रहे हैं। कई आवाजें निकली। उसके बाद इनमें से कुछ विशेषज्ञ उजाड़ पहाड़ों की गहराई में उड़ने लगे। भाई किन, हमें भी अंदर जाने दो। डिमोनगोड पर्वत दुनिया में असंख्य राक्षसों के लिए एक दिव्य पर्वत उजाड़ दस हज़ार पर्वत श्रृंखला की कथा है। नानफेंग मिंग्यू ने आदित्य से धीमी आवाज़ में बात की। आदित्य ने सिर हिलाया। कोई आश्चर्य नहीं कि छोटे बदमाश ने उसे यहाँ आने के लिए संकेत भेजा। वह छोटा लड़का अत्यंत चतुर था और युवावस्था से ही आदित्य के रक्त से पोषित था। छोटा बदमाश स्वाभाविक रूप से समझ गया कि आदित्य की रक्तरेखा में एक सर्वोच्च शक्तिशाली बड़े राक्षस के निशान हैं। यही कारण होना चाहिए कि लिटिल रास्कल चाहता था कि वह यहाँ आए, वह चाहता था कि जो लाभ प्राप्त हो सकते हैं, उसमें वह साझा करे। यहाँ के पहाड़ों पर असीम राक्षस गायब हो गए थे। डेमोंगोर पर्वत के प्रकट होने के साथ ही वे उसका सम्मान करने गए होंगे। जिन राक्षसों में बुद्धि थी, वे स्वाभाविक रूप से समझ गए कि दानव पर्वत कितना महत्वपूर्ण है।
यद्यपि वे केवल निम्न श्रेणी के वंश वाले राक्षस थे, डेमोंगोर पर्वत उन्हें रूपांतरित करने में सक्षम था। यह एक अत्यंत दुर्लभ अवसर था। और यद्यपि मौका कम था, फिर भी उन्हें अंतः वास्तविकता को उलटने और विकसित होने की कुछ आशा थी। प्रकाश अधिक से अधिक देदीप्यमान हो गया, आकाश में फैल गया। उजाड़ दस हज़ार पर्वत श्रृंखला के भीतर एक दिव्य पर्वत प्रकट हुआ, वह कितना पवित्र और पवित्र था। अनगिनत राक्षसों ने सुनहरी रोशनी का पीछा किया, क्योंकि वे एक पवित्र हृदय के साथ उजाड़ पहाड़ों की गहराई की ओर बढ़े। देवता पर्वत एक किंवदंती की अपेक्षा के अनुरूप था। यह वास्तव में उजाड़ पहाड़ों के भीतर एक अलग आयाम था और इसकी ओर जाने वाले कई प्राचीन रास्ते हैं। उजाड़ पहाड़ों में उड़ते हुए कई मनुष्य उड़ गए। अमर सम्राट आगे चल रहे थे और जब उन्होंने दूर से चमकती हुई सुनहरी रोशनी को देखा और साथ ही साथ राक्षसी जानवरों के अनगिनत झुंडों को तेज़ी से आगे बढ़ते हुए देखा तो वे तुरंत ही आगे बढ़ गए। मनुष्यों ने हमारे भगवान पर्वत को लालसा करने का साहस किया। यदि तुम प्रवेश करोगे तो तुम सब मर जाओगे। एक दानव सम्राट ने ठंडेपन से देखा, लेकिन उन्हें रोकने के लिए कुछ नहीं किया। मानव अमर सम्राट हिचकिचाया। यह डेमोंगोर पर्वत उजाड़ पर्वत की किंवदंती हो सकता है, लेकिन यह सच था कि यह राक्षसों के लिए एक पवित्र भूमि है। वे नहीं जानते थे कि यदि वे प्रवेश करते हैं तो उनका वहाँ क्या सामना हो सकता है। क्या प्राचीन अभिलेखों में मनुष्य के डेमोंगोर पर्वत में प्रवेश करने के बारे में कुछ भी उल्लेख किया गया है? किसी ने उत्तरी क्षेत्रों के एक अमर सम्राट की ओर देखा। वह अमर सम्राट हवा में खड़ा हो गया क्योंकि उसके लंबे लंबे वस्त्र हवा में लहरा रहे थे। हाँ, लेकिन कुछ ही रिकॉर्ड हैं। उन अभिलेखों से हम यह कह सकते हैं कि यदि किसी का भाग्य पर्वत से जुड़ा हो तो मनुष्य भी वहाँ सौभाग्य प्राप्त कर सकेगा। लेकिन निश्चित रूप से वे जो सौभाग्य प्राप्त करते हैं, उसकी तुलना राक्षसी जानवरों द्वारा अर्जित सौभाग्य से नहीं की जा सकती है। कोई आश्चर्य नहीं कि वे हमें रोकने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ अमर सम्राटों ने टिप्पणी की। हालाँकि जब से हम पहले ही आ चुके हैं, हमें इस रहस्यमय पर्वत के रहस्यों को देखने के लिए प्रवेश करना होगा, कोई बोला। ये सभी लोग अमर सम्राट के दायरे में पहुँच चुके हैं और एक और कदम आगे बढ़ाना स्वर्ग पर चढ़ने की कोशिश करने जितना कठिन था। वे आमतौर पर अमर लोगों के कुछ गुप्त लोकों में अपना समय व्यतीत करते थे, एक सफलता प्राप्त करने का प्रयास करते हुए। अब जब उनकी आँखों के सामने पौराणिक दानव पर्वत दिखाई दिया तो वे इस अवसर को कैसे खो सकते थे? हाँ हाँ ठीक है, पहले उजाड़ पहाड़ों की गहराई में प्रवेश करें और देखें कि क्या हमारे लिए डेमोंगोर पर्वत में प्रवेश करने का कोई रास्ता है। केवल एक एक करके अमर सम्राटों को प्रवेश करते हुए देखने के लिए बिना किसी हिचकिचाहट के। यहाँ आदित्य समेत अन्य भी पहुँचे। यहाँ आने वालों में से कई विभिन्न प्रमुख शक्तियों के बेहद मज़बूत अमर राजा थे। अभी उनकी आँखों में चमक आ गई जब वे दूर दूर रहस्यमय पर्वत को घूर रहे थे। मेरे और लिटिल रास्कल के बीच का संबंध अचानक गायब हो गया। उसे डेमोंगोर पर्वत में प्रवेश करना चाहिए था, आदित्य ने सोचा। तत्पश्चात क्रमशः देव पर्वत में आकृतियाँ प्रविष्ट हुई। ये सभी कुलीन अमर राजा थे, जो अपने आप में अत्यंत शक्तिशाली थे। और जो जितना अधिक शक्तिशाली होगा, स्वाभाविक रूप से वह एक व्यापक क्षितिज की आशा करेगा। स्वाभाविक रूप से अमर लोगों के पश्चिमी क्षेत्रों, स्काई रॉक्स और व्हाइट टाइगर्स के बड़े राक्षस भी थे। वे इस पौराणिक डेमोंगोर पर्वत के संबंध में प्रत्याशा से भरे हुए थे। चलो प्रवेश करते हैं, आदित्य बोला।
वह एवरग्रीन लोंगहाओ और बैटल सेंट ट्राइब के अन्य लोग एक ही समय में उजाड़ पर्वत श्रृंखला में प्रवेश करते हुए आगे बढ़े। उनकी पीठ को घूरते हुए Skymist immortal empire, Paragon sword संप्रदाय और अन्य प्रमुख शक्तियों के विशेषज्ञों की आँखों में ठंडी चमक थी। किसी ने एक मौन संदेश प्रेषित किया, यदि कोई अवसर है तो आदित्य को नष्ट कर दो। महम अगर कोई मौका है तो हम सब ऐसा करें। इसके अलावा सदाबहार अमर साम्राज्य की ताकत को भी कम करने के लिए सदाबहार लोंगहाओ को मारने की कोशिश करें। इन लोगों ने चुपचाप बातचीत की, इन सभी के दिमाग में हत्या के इरादे थे। जब डेमोंगोर पर्वत के अवतरण की खबर स्काईब्रेक सिटी में फैली तो यह जल्द ही तेज पंखों पर यात्रा करने लगा और अमर लोगों के विभिन्न क्षेत्रों में प्रसारित हो गया। यहाँ तक कि अधिक विशेषज्ञों ने यहाँ पहुँचने के लिए टेलीपोर्टेशन सरणियों का उपयोग करना शुरू कर दिया, विशेष रूप से पश्चिमी क्षेत्रों की दानव जातियों के लिए। वे अंतहीन लालसा और प्रत्याशा से भरे हुए थे। आदित्य और उनके समूह ने आखिरकार उजाड़ पर्वत श्रृंखला में प्रवेश किया। उनकी अमर इंद्रियों को तुरंत प्रतिबंधित कर दिया गया और उन्होंने पाया कि इस स्थान पर वे केवल अपनी दृष्टि से चीजों को देख सकते हैं। उनके अमर भाव को बाहर निकालने का कोई उपाय नहीं था। यह स्थान एक अलग आयाम है और यह अमर भाव को प्रतिबंधित करता है। अब विभिन्न साधना आधार वाले लोगों में ज्यादा अंतर नहीं है, वे केवल अपनी दृष्टि से ही चीजों को देख सकते हैं। एवरग्रीन लोंघाओ ने भी इस बिंदु की खोज की थी। डेमोंगौड़ पर्वत हमारी आँखों के सामने है और इसकी चोटी स्वर्ग से जुड़ती है, जैसे कि यह किसी दूसरी दुनिया से हो। वास्तव में यह केवल एक अलग आयाम है जो यहाँ अस्थायी रूप से स्थापित है। चूँकि यह अमर लोकों से नहीं है, यह वास्तव में कहाँ से है? अगर यह अतीत में होता तो आदित्य इतने संवेदनशील नहीं होते। लेकिन अपने पिता के इतिहास के बारे में जानने के बाद वह अक्सर अन्य बत्तीस स्वर्गों के बारे में सोचते थे, अमर लोकों की अन्य परतें। यह वास्तव में बहुत विशाल है। हम इसका अंत एक नजर से नहीं देख सकते। हवा में उड़ते हुए वे आगे बढ़ते हुए बोले। राक्षसी जानवर भी हर जगह देखे जा सकते थे। अभी उनकी आँखों के सामने एक राक्षस आकाश से नीचे झपट्टा मारा। यह एक फायरबर्ड था। वे नीचे दौड़े और पहाड़ पर उगे एक लाल रंग के पौधे को निगल लिया और उसके बाद एक लंबी चीख निकली। भयानक लपटों में स्नान करते ही इसका शरीर प्रज्वलित होने लगा। इन लपटों की आभा अपने आप को पार कर गई और बेहद झुलसाने वाली थी। फायरबर्ड के चेहरे पर एक उत्तेजित अभिव्यक्ति देखी जा सकती थी। यह आसमान में उड़ गया, लेकिन आग की लपटें और भी तेज हो गईं। उसकी आभा बेकाबू होने लगी और अंत में उसके शरीर ने अंततः अपनी खुद की लपटें निकाली, लेकिन वह जल्द ही राख में बदलकर राख हो गई। क्या डरावना पौधा है! यह वास्तव में अग्नि पक्षी में विकास प्रक्रिया को प्रज्वलित कर सकता है। अफसोस की बात है कि अग्नि पक्षी उस पौधे की शक्ति को सहन करने में सक्षम नहीं था, जो अब तक पक्षी की ताकत के दायरे को पार कर गया और अंततः जलकर राख हो गया। नानफेंग मिंग्यू का चेहरा बदल गया। यहाँ के केवल एक पौधे में ऐसी अद्भुत और स्वर्ग को चुनौती देने वाली शक्ति समाई हुई है।
और इस समय हवा में दुख की आवाजें सुनाई देने लगीं। आदित्य और अन्य लोगों ने कई राक्षसी जानवरों को देखा जो अग्निगुण ऊर्जा में कुशल थे, अचानक जलने लगे, आग की खाई में गिर गए। उन्होंने उसी तरह के पौधे को भी खाने की कोशिश की थी। वास्तव में भयानक आदित्य और बाकी अपने रास्ते पर चलते रहे। उनके नीचे एक शक्तिशाली राक्षसी ची अचानक ऊपर उठ गई। यह एक शक्तिशाली राक्षस राजा का था जिसने पहाड़ पर उगने वाले एक राक्षसी पेड़ को खा लिया था। उसके बाद उसका शरीर फूलने लगा और अत्यंत विशाल हो गया। उसकी पीठ पर भयानक पंखों का एक जोड़ा दिखाई दिया, जो सूर्य को धुंधला कर रहा था। दानव गुस्से में दहाड़ा और हवा के साथ उड़ गया। दूर की ओर उड़ते हुए उसके चेहरे पर उत्तेजना की अभिव्यक्ति दिखाई दी। उधर देखो, दक्षिणी फीनिक्स कबीले की एक पवित्र युवती ने उस राक्षस की ओर इशारा किया। यह एक राक्षसी अजगर था जो हवा में हलकों में उड़ रहा था। एक क्षण बाद सांप ने अपनी त्वचा को उग्र रूप से छोड़ना शुरू कर दिया और जैसे जैसे उसकी आभा मजबूत होती गई, सांप पर तराजू तेज और सख्त होता गया। सांप के सिर से सींग निकलने लगे और इसी तरह लंबे और शक्तिशाली पंजे भी निकलने लगे। वह एक ड्रैकोनिक अजगर होना चाहिए जो एक सच्चे ड्रैगन में बदलने के बीच में है, वह पवित्र युवती सदमे में बोली। यह बहुत अविश्वसनीय था। राक्षसी जानवर पहाड़ पर उगने वाले पौधों को खा सकते थे। जब तक वे पौधे की शक्ति को सहन कर सकते हैं, तब तक वे वास्तव में रूपांतरित होने और कई गुना मजबूत होने में सक्षम होंगे। क्या यह स्थान उजाड़ पर्वत से राक्षसों के शक्ति स्तर को आसमान छू नहीं देगा, जिससे राक्षसों का युग शुरू हो जाएगा? आदित्य भी वैसे ही चौंक गया। मनुष्यों की साधना अलग थी और उनके लिए एक ही कदम में महान ऊंचाइयों तक पहुंचना असंभव था। इस बिंदु पर शैतानी जानवरों का मनुष्यों पर लाभ था। राक्षसों की क्षमता काफी हद तक उनके जन्म के समय निर्धारित की गई थी, यह निर्धारित करते हुए कि वे भविष्य में किस ऊंचाई तक पहुंचेंगे। इसलिए जब राक्षसों को सौभाग्य प्राप्त होता है तो उनके सुधार आमतौर पर मनुष्यों की तुलना में बहुत अधिक होते हैं। डेमोंगोड पर्वत उजाड़ पर्वत की नंबर एक किंवदंती थी और यह वास्तव में इसकी प्रतिष्ठा के योग्य है। यहाँ पर कई स्वर्गीय सामग्रियां और सांसारिक खजाने हैं जो राक्षसों के विकास का कारण बन सकते हैं। यद्यपि उनके साधना आधार प्रत्यक्ष रूप से छलांग लगाने में सक्षम नहीं थे, यह उन्हें अपनी जन्मजात स्वर्ग प्रदत्त क्षमताओं को बदलते हुए आंतरिक रूप से विकसित होने का अवसर देगा। उदाहरण के लिए, सांप को पहले एक ड्रैगन में बदलने से पहले एक निश्चित सीमा तक खेती करनी पड़ती थी, लेकिन यहाँ एक खजाना खाने से ही यह विकास को गति देने में सक्षम हो गया। यह शक्ति में केवल एक साधारण वृद्धि नहीं थी, बल्कि इसकी सहज प्रकृति का आंतरिक परिवर्तन था। ऐसा प्रभाव पवित्र प्रकाश के समान था, लेकिन तुलना में अधिक अत्याचारी था। डेमोंगोर पर्वत वास्तव में एक भयानक जगह थी। कोई आश्चर्य नहीं कि राक्षसों ने इसे देवत्व की पवित्र भूमि के रूप में माना। स्वाभाविक रूप से ऐसे स्वर्ग विरोधी खजाने के साथ इसमें शामिल जोखिम भी बहुत बड़े हैं। कई राक्षसी जानवर विकास की प्रक्रिया में मर गए, कमजोरों को खत्म कर दिया। जो रह गए वे राक्षस थे जिन्होंने दर्द को सफलतापूर्वक सहन किया और परिवर्तन को पूरा किया। निश्चय ही अतीत की तुलना में उनकी शक्ति अवश्य ही आसमान छू रही थी। वह सांप पहले एक साधारण राक्षसी प्राणी था। यदि शाही दानव गुटों में से एक सदस्य भी विकास को पूरा करने का प्रबंधन करता है तो वे कितने भयानक होंगे, नानफेंग मिंग्यू ने धीमी आवाज में मनन किया, कुछ चिंतित महसूस कर रहे थे। नॉवलफुल डॉट कॉम द्वारा अद्यतन।
शाही गुटों के राक्षसों के सभी उच्च श्रेणी के रक्त संबंध हैं, उनके विकास के लिए आवश्यकताएँ बहुत कठिन हैं। साधारण खजाना उनके किसी काम का नहीं होगा। सदाबहार लोंघाओ ने जवाब दिया। इस बात पर सभी ने सहमति में सिर हिलाया। साधारण खजानों के लिए उनका प्रभाव नगण्य होने के बिंदु तक कमज़ोर हो जाएगा यदि एक राक्षसी जानवर द्वारा उपयोग किया जाता है, जिसके पास एक शक्तिशाली रक्तरेखा है, एक राक्षसी जानवर के विपरीत जिसका उपयोग कमज़ोर रक्तरेखा है। यह देव पर्वत वास्तव में अथाह है। हमने अभी अभी उजाड़ पर्वत श्रृंखला में प्रवेश किया है और वहाँ पहले से ही ऐसे खजाने बन रहे हैं। भीतर और भी चौंकाने वाले रहस्य होने की संभावना है। आदित्य बोला, चलो अंदर जारी रखें। सभी ने सिर हिलाया। अनगिनत राक्षसी जानवर भी प्रवेश कर रहे थे, लेकिन उनमें से किसी ने भी इन मनुष्यों की परवाह नहीं की। करने की कोई आवश्यकता नहीं थी। जिन मनुष्यों ने प्रवेश किया, उन्होंने स्वयं को भी बहुत स्वतंत्र पाया, राक्षसी जानवरों के साथ उलझने की आवश्यकता नहीं थी। वे यह भी सोच रहे थे कि अगर वे यहाँ उगने वाले खास पौधों को खा लें तो क्या होगा? क्या उन पर कोई असर होगा? आदित्य और अन्य की अमर इंद्रियाँ प्रतिबंधित थीं। वे हवा में बड़ी तेज़ी से उड़े और आगे बढ़ते रहे। उन्होंने नीचे के राक्षसी जानवरों के साथ इन पौधों के लिए लड़ने की कोशिश नहीं की। यदि उन्होंने ऐसा किया तो वे निश्चित रूप से इन राक्षसों द्वारा एक संयुक्त आक्रमण करेंगे। इसके अलावा, ऐसे खजाने उनके दिलों को बिल्कुल भी नहीं हिला पा रहे थे। उनका लक्ष्य डेमोगॉड पर्वत था जो उजाड़ पर्वत श्रृंखला के भीतर बहुत गहराई में स्थित है। वे सारे राज खंगालना चाहते थे। जिस बात ने आदित्य और अन्य लोगों को हैरान कर दिया, वह यह था कि अब भी देव पर्वत अभी भी रूपांतरित हो रहा था। हर पल नए परिदृश्य और अलग अलग चोटियों का निर्माण कर रहा था, लगातार बाहर की ओर फैल रहा था। कभी कभी आदित्य और उसका समूह अचानक खुद को एक खड्ड में पाते और कुछ क्षण बाद वे एक प्राचीन चोटी के शीर्ष पर होते। मैं एक बहुत मज़बूत आभा महसूस कर सकता हूँ जो मेरी अपनी आभा जैसा दिखता है। नानफेंग मिंग्यू अचानक बोल उठी, उनके शब्दों से आदित्य की निगाहें कठोर हो गईं। दक्षिणी फीनिक्स कबीले के सभी सदस्यों के पास फीनिक्स रक्तरेखा थी। अगर नानफेंग मिंग्यू अपने से मिलती जुलती आभा को महसूस कर सकती हैं तो इसका मतलब यह है कि एक राक्षसी प्राणी के लिए यह बहुत संभव है जिसके पास फीनिक्स रक्तरेखा भी है। किस दिशा में आदित्य ने पूछा। वहाँ नानफेंग मिंग्यू ने एक बेतरतीब जगह की ओर इशारा किया और उसके बाद वहाँ की ओर चल पड़े। सभी की अमर इंद्रियाँ प्रतिबंधित थीं और वे केवल अपनी दृष्टि पर भरोसा कर सकते थे। कुछ समय तक यात्रा करने के बाद जब उन्होंने अपने से दूर एक अस्थि अवशेष देखा तो वे ठिठक गए। यह अस्थि अवशेष अत्यंत विशाल था, खोपड़ी ऊपर की ओर झुकी हुई थी, जैसे कि प्राणी अपनी मृत्यु के क्षणों में भी गर्व महसूस कर रहा था, अपना सिर झुकाने को तैयार नहीं था। खून पहले ही निकल चुका था और मांस पूरी तरह सड़ चुका था और अपने पीछे केवल एक कंकाल छोड़ गया था। लेकिन फिर भी कंकाल की आभा अत्यंत शक्तिशाली थी और हड्डी से भी चमकती रोशनी थी। यह एक रून अस्थि अवशेष था। जब यह जीवित था तो यह एक सच्चा फीनिक्स होना चाहिए, दक्षिणी फीनिक्स कबीले के सदस्यों के दिल कांप उठे। इस गुप्त क्षेत्र में वास्तव में सच्चे रक्त के एक फीनिक्स से हड्डी का अवशेष था।
यह देव पर्वत वास्तव में असाधारण था। यह स्थान वास्तव में कहा था। सामने कई विशेषज्ञ भी थे, कुछ उजाड़ पहाड़ों से और कुछ अमर लोगों से अपने हथियारों के साथ खड़े थे, फीनिक्स हड्डी के अवशेष को घूरते हुए इसे जब्त करना चाहते थे। आदित्य हड्डी पर उकेरे गए रक्तरंजित धागों को देख सकता था और उससे निकलने वाली शक्ति को महसूस कर सकता था। यह अस्थि अवशेष अमूल्य था और इसे सर्वोच्च खजाना कहा जा सकता है। यह कुछ ऐसा नहीं था जो खजाने वाले पौधों से पहले खाया गया राक्षसी जानवर था, जिसकी तुलना की जा सकती है। जब यह फीनिक्स जीवित था तो इसे दानव सम्राट के दायरे में होना चाहिए था, जो स्वर्ग का एक सर्वोच्च दानव था। उसने लंबे समय से कानूनों के ताव को समझ लिया है, जिससे उसकी हड्डियाँ कानून के साथ उकेरी जा सकती हैं। इस अस्थि अवशेष से यदि किसी के पास इसके साथ आत्मीयता है तो वे इस फीनिक्स की अंतर्दृष्टि और तकनीकों को समझने में सक्षम हो सकते हैं। नानफेंग मिंग्यू की आँखें जोश से चमक उठीं। उसके दक्षिणी फीनिक्स कबीले का कुलदेवता फीनिक्स का था और वे सभी फीनिक्स प्रकार की खेती कला और तकनीकों की खेती करते हैं, जिसमें फीनिक्स रक्तरेखा होती है। हालाँकि स्वाभाविक रूप से उनके रक्त की शुद्धता की तुलना असली फीनिक्स से नहीं की जा सकती। जब तक कोई दक्षिणी फीनिक्स मातृसत्ता के स्तर तक नहीं पहुँचता, वे अंतर्दृष्टि की सीमा और उनके रक्तरेखा के शुद्धता स्तर के आधार पर आगे की सफलताओं को प्राप्त करने के लिए फीनिक्स कलाओं को गहराई से समझने में सक्षम नहीं होंगे। इस समय एक बड़ा राक्षस गुर्राया, स्क्रैम। यह वह स्थान नहीं है जहाँ आप मनुष्यों को होना चाहिए। बड़े दानव की आँखें अतुलनीय रूप से ऊँची थीं। यद्यपि वह मानव रूप में था, उसके पीछे खून के रंग के पंख देखे जा सकते थे। फिरोक रेस आदित्य की आँखें चमक उठीं। दफ़ा हो जाओ, परेशानी करना बंद करो, आदित्य और उसके समूह से बात करते हुए एक तेज आवाज़ गूंजी। जो बोल रहा था वो असल में एक इंसान था। इससे पहले आदित्य इस शख्स को पहले भी देख चुके थे। वह कोई और नहीं बल्कि प्रतिद्वंद्वी तलवार संप्रदाय के शांगुआंग जियानी थे। वह अत्यंत शक्तिशाली था और उसने एक ताओती का वध किया था। उन्हें पवित्र अकादमी के भीतर एक शिखर स्तर की प्रतिभा भी माना जा सकता है और उनका वर्तमान साधना आधार मध्यचरण के अमर राजा क्षेत्र के चरम चरण में था। यहाँ हर किसी का आभामंडल आगे बढ़ा। यहाँ के मनुष्य और राक्षस पहले भी लड़े हुए प्रतीत होते थे और अब एक दूसरे को घूरते हुए विरोध में खड़े थे। क्या मज़ाक! आप सब यहाँ क्यों रह सकते हैं और हम क्यों नहीं? आदित्य की आँखें ठंडी हो गईं। प्रतिमान तलवार संप्रदाय, वाह, बहुत प्रभावशाली, नानफेंग मिंग्यू ने बहुत ही अच्छे ढंग से बात की। उसके दक्षिणी फीनिक्स कबीले की नींव उनसे गहरी थी, क्या ऐसा हो सकता है कि उसके पास इसमें हस्तक्षेप करने की योग्यता नहीं थी? शांगगुआंग जियानी ने उसे खो जाने के लिए कहने का साहस भी किया। असह्य मनुष्यों का एक और समूह, फीरोक जाति के विशेषज्ञ ने घमंड से बात की। वास्तव में असहनीय उसके शरीर में आग की लपटें फूटने पर एक सुनहरी कौआ ने उसका मज़ाक उड़ाया, जिससे उसके आसपास का वातावरण रोशन हो गया, जिससे यहाँ का तापमान बढ़ गया। आपका दक्षिणी फीनिक्स कबीला इस अस्थि अवशेष को चाहता है। आप अभी तक पर्याप्त योग्य नहीं हैं।
यिंग कबीले के एक विशेषज्ञ ने शानदार ढंग से बात की। वे दक्षिणी क्षेत्रों में तीन महान प्राचीन कुलों का भी हिस्सा थे। वे स्वाभाविक रूप से नहीं चाहते थे कि यह अस्थि अवशेष दक्षिणी फीनिक्स कबीले द्वारा प्राप्त किया जाए। खजाने के लिए संघर्ष करने के लिए किसी को अपनी क्षमताओं पर निर्भर रहना पड़ता है, आदित्य शांति से बोला। क्या मजाक? शांगगुआंग जियानी की भौहें तन गईं, उसकी निगाहें एक तेज तलवार की तरह थीं, ठीक आदित्य को घूर रही थीं। यह अस्थि अवशेष यिंग कबीले के लिए अधिक उपयोगी नहीं हो सकता है, लेकिन वे अभी भी भविष्य में एक सर्वोच्च दिव्य हथियार बनाने के लिए इसका उपयोग करने में सक्षम हो सकते हैं। इस अस्थि अवशेष के आकार को देखते हुए यह बेशकीमती होना चाहिए और इसकी तुलना सम्राट श्रेणी के हथियारों से की जा सकती है। यद्यपि तुम्हारी युद्ध क्षमता खराब नहीं है और तुम्हारी साधना की गति तेज है, तुम बहुत अहंकारी हो। बस तुम्हारे साथ सदाबहार लोंगहाओ और नानफेंग मिंग्यू। आप उनसे क्यों नहीं पूछते कि क्या उनकी तुलना मुझसे की जा सकती है जब हम तीनों पवित्र अकादमी में थे? आप केवल प्रारंभिक चरण के अमर राजा हैं और अब आपकी रक्षा करने वाला कोई नहीं है। मैं तुम्हें तलवार के एक ही वार से मार सकता हूं। शांगगुआंग जियानी की आंखें तीखेपन से चमक उठीं, मारने के इरादे से चमक उठीं। अस्थि अवशेष के लिए यहाँ संघर्ष कर रही विभिन्न प्रमुख शक्तियां पहले से ही सिरदर्द थीं। अब आदित्य का समूह चीजों को और अधिक उत्तेजित करना चाहता था। उसे दक्षिणी फीनिक्स कबीले द्वारा एक महत्वपूर्ण अतिथि के रूप में माना जाता है और स्वाभाविक रूप से अहंकारी है। हालांकि यह देखते हुए कि अमर क्षेत्र कितने विशाल हैं, यदि आप महसूस करते हैं कि सभी प्रमुख शक्तियां कमजोर पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय की तरह हैं, तो आप बहुत गलत हैं। नानफेंग मिंग्यू, आपका कबीला उसकी रक्षा कर रहा है क्योंकि आपको विश्वास था कि वह भविष्य में बहुत मजबूत हो जाएगा। कितना दयनीय है। यिंग कबीले का एक विशेषज्ञ ठंडी हंसी। यदि आप सभी अभी भी चिल्लाने से इनकार करते हैं तो हम पहले आपसे निपटेंगे। वे अस्थायी रूप से प्रतिद्वंद्वी तलवार संप्रदाय से संबद्ध थे। आदित्य का समूह मछुआरा बनना चाहता था जो राक्षसों से लड़ने पर परेशान पानी में लाभ उठाता है। कोई रास्ता नहीं था कि वे इसे सफल होने दें। मनुष्यों के आंतरिक संघर्ष को देखकर फोरोक रेस के विशेषज्ञ और सुनहरे कौए आकाश में उड़ गए, उन्हें तिरस्कार से घूरते रहे। आदित्य की आंखें चमक उठीं। ये लोग राक्षसों से निपटना नहीं चाहते थे, लेकिन पहले उनके खिलाफ कार्रवाई करना चाहते थे। बोलते ही उनकी आंखें ठंडक से चमक उठीं। उस समय मैं यिंग कबीले के एक यिंग टेंग और प्रतिद्वंद्वी तलवार संप्रदाय के एक सदस्य से परिचित था। वे कितने अहंकारी और ऊंचे थे। अभी आप लोगों की तरह अभिनय कर रहे हैं, लेकिन अंत में क्या वे मेरे द्वारा अपमानित और मारे नहीं गए थे? यदि वे न भी मरते तो भी मेरी प्रगति से बहुत पीछे धूल में मिल जाते। मुझे वास्तव में इस बात का कोई अंदाजा नहीं है कि आप सभी को यहाँ किस योग्यता की शेखी बघारनी है। क्या तुम सब शर्म भी जानते हो? कचरा, यिंग कबीले के अमर राजा ने रोष प्रकट किया। वह आदित्य की ओर अवमानना से घूरता रहा क्योंकि उसके शरीर के भीतर एक अजगर के दहाड़ने की आवाज सुनी जा सकती थी। अत्याचारी ढंग से बाहर निकलते हुए उसने आदित्य को घूरते हुए कहा, हालांकि कई प्रमुख शक्तियां आपका समर्थन कर रही हैं, अगर मेरा यिंग क्लान आपको मारना चाहता है तो आप अगले दिन तक जीवित नहीं रह पाएंगे। मेरा खेती का आधार आपके बराबर है और मैं आपको मेरे खिलाफ लड़ने का उचित मौका दूंगा। यदि नहीं तो दूसरे लोग कह सकते हैं कि मेरा यिंग कबीला तुम्हें धमका रहा है।
यह आदमी एक अजगर की तरह था, एक क्रूर उजाड़ जानवर जिसने एक अतुलनीय रूप से अत्याचारी आभा बिखेरी थी। वह प्राचीन यिंग कबीले से चुना गया एक स्वर्ग था और उसके पास अद्वितीय युद्ध कौशल था। दक्षिण में तीन प्राचीन महान कुलों के हिस्से के रूप में आदित्य की पृष्ठभूमि कितनी भी प्रभावशाली क्यों न हो, वह निश्चित रूप से उसे मारने का साहस करेगा। यदि आप मुझे मारना चाहते हैं तो मैं कल तक जीवित नहीं रहूँगा, आदित्य ने ठंडेपन से बात की और साथ ही बाहर निकल गया। उन्होंने पैरागॉन तलवार संप्रदाय के आसपास के विशेषज्ञों पर नजर डाली और उनके भावों से उन्हें पता चला कि कई मनुष्य जो यहाँ प्रवेश कर चुके हैं, वे सभी उनकी जान लेने का मौका चाहते हैं। उस मामले में मैं वास्तव में देखना चाहता हूं कि आप मेरी जान कैसे ले सकते हैं। जब आदित्य ने कदम रखा तो उन्होंने अपना लॉ डोमेन भी छोड़ दिया। एक पल में एक विनाशकारी शैतान इस पूरे स्थान को घेर सकता है। दूसरों के हस्तक्षेप को रोकने में मेरी मदद करें। मैं चाहता हूं कि वह मर जाए। आदित्य ठंडेपन से बोला। बैटल सेंट ट्राइब के अन्य विशेषज्ञों ने सिर हिलाया और किसी भी क्षण कार्य करने की तैयारी करते हुए एक कदम आगे बढ़ाया। मुझे मरा देखना तुम्हारी इच्छा है, यिंग कबीले का वह विशेषज्ञ जोर से हंसा। ड्रैगन की दहाड़ ने आकाश को भर दिया क्योंकि एक सच्चे ड्रैगन की अतुलनीय रूप से विशाल अभिव्यक्ति वास्तव में हवा में दिखाई दी। एक विशाल राक्षसी क्यूई को विकीर्ण कर रही थी और सूर्य को धुंधला कर रही थी। ड्रैगन फिर अपने कानून डोमेन में तब्दील हो गया, जिसमें सब कुछ शामिल था। इस स्थान में सब कुछ उसके कानून के क्षेत्र में समर्पण के लिए झुकता हुआ प्रतीत होता था। मारना, यिंग कबीले के विशेषज्ञ दहाड़े। अजगर झपट्टा मारकर आदित्य की ओर लपका। भगवान के हाथ की शक्ति से आदित्य का कानून क्षेत्र आगे बढ़ गया। उनके कानून के क्षेत्र में अनगिनत बार परिवर्तन करने की क्षमता थी। इरादे की इच्छा के साथ वह हवा में प्रकट होने के लिए एक विशाल हथेली की छाप चाहता था। यह ताड़ की छाप असीम रूनिक प्रकाश के साथ प्रवाहित हुई, जो आने वाले ड्रैगन की ओर फिसलते हुए एक लाख प्रकार की तकनीकों को उजागर करने में सक्षम थी। जैसे ही यह फटा, एक शैतान कृपाण उसमें से निकला, जो ड्रैगन को अलग करना चाहता था। इस सर्वोच्च कृपाण में दुनिया को चीरने के लिए पर्याप्त ताकत थी। काटने की आवाज गूंजते ही वह अजगर से जा टकराया। अजगर के दो टुकड़े हो गए। यिंग कबीले के विशेषज्ञ का चेहरा बदल गया। हालांकि तीन महान प्राचीन कुलों में से एक के एक अमर राजा के रूप में वह केवल अपने कानून डोमेन की शक्ति पर कैसे निर्भर हो सकता है। एक अत्याचारी आभा के रूप में उसने एक जोर की दहाड़ दी। वह एक दुष्ट देवता जैसा था और जब उसने मुक्का मारा तो कुल नौ ड्रैगन दिखाई दिए, अपने पंजे को भींचते हुए आदित्य की ओर उड़े। आदित्य ने भी अत्याचार की आभा बिखेरते हुए बाहर कदम रखा। उसकी हथेली की छाप ने एक बार फिर एक और शैतान कृपाण प्रकट किया। ड्रैगन के पंजे को कुचलते हुए एक अदम्य बल के साथ आगे बढ़ते हुए शैतान कृपाण शून्य से फिसल गया। कृपाण उस यिंग कबीले के अमर राजा की ओर फिसलते हुए आगे बढ़ता रहा। उस विशेषज्ञ का चेहरा पीला पड़ गया। जैसे ही उनकी आभा मजबूत हुई, उन्होंने अपनी रक्त शक्ति को जल्दी से सक्रिय कर दिया। उसका पूरा शरीर सुनहरा हो गया। एक अविनाशी शरीर के रूप में उसके पीछे एक सुनहरा विशालकाय अजगर दिखाई दिया। जैसे ही कृपाण प्रकाश कम हुआ, यह उसकी रक्षा को तोड़ने में विफल रहा। तीन महान प्राचीन कुलों में से एक विशेषज्ञ के रूप में वह कमजोर कैसे हो सकता है?
उनका हमला और बचाव दोनों ही बेहद शक्तिशाली थे। तुम मुझे कैसे मार सकते हो? वह अमर राजा चिल्लाया। वह एक पूर्ण आधिपत्य की तरह था। उसकी आँखें तेज रोशनी से जगमगा रही थीं, अहंकार से जगमगा रही थीं। हालाँकि आदित्य की कृपाण तकनीक मज़बूत थी, उन्होंने एक स्वर्ण अविनाशी शरीर तकनीक में खेती की थी जो कि उनकी शक्तिशाली रक्तरेखा द्वारा और अधिक प्रबलित थी, जिससे उन्हें सच्चे ड्रैगन की ताकत उधार लेने की अनुमति मिली। आदित्य का युद्ध कौशल कितना भी असाधारण क्यों न हो, आदित्य को उसका सामना करते हुए मरना ही होगा। नॉवलफुल डॉट कॉम द्वारा अद्यतन। मैं केवल तुम्हारे साथ खेल रहा था, आदित्य ने जब यह देखा तो अवमानना से मुस्कुराया, जिससे दूसरे पक्ष को अपमान की एक और लहर महसूस हुई। आदित्य ने कहा कि वह पहले सिर्फ़ खेल रहा था। बेशर्म और असहनीय यिंग कबीले के अमर राजा ने उपहास किया। हालाँकि उन्होंने जल्द ही आदित्य के कानून डोमेन को प्रभावित करते हुए आदित्य से निकलने वाली चमकदार रोशनी को तेज और उज्जवल देखा। आदित्य अपनी पीठ के पीछे अपने हाथों के साथ वहाँ खड़ा था। वह हवा में विशाल ताड़ के निशान के साथ एक था, जो कि प्रकाश के अनगिनत प्रवाह के साथ परिचालित था। धीरे धीरे हथेली की छाप के चारों ओर कई शैतान कृपाण भौतिक हो गए, जिनमें से प्रत्येक में विनाश और दमन की शक्ति थी, जो सब कुछ नष्ट करने में सक्षम थी। जैसे ही उसकी शैतान ची आगे बढ़ी, आदित्य फिर से बाहर निकल आया। वह अकल्पनीय सीमा तक शक्तिशाली था। असंख्य शैतान कृपाण सभी नीचे गिर गए, प्रत्येक के पास एक ज़बरदस्त शक्ति थी। यह विशेष रूप से ठीक केंद्र में शैतान कृपाण के लिए ऐसा था। ऐसा लग रहा था कि इन सभी शैतान कृपाणों का सार निहित है। मरना यिंग क्लान के विशेषज्ञ के गुस्से के बीच शैतान कृपाण हवा में उतरते ही आदित्य ने एक शब्द बोला। केंद्र में शैतान कृपाण अचानक गायब हो गया क्योंकि हल्की कटने की आवाज़ निकली। यिंग क्लान के विशेषज्ञ की कार्य करने से पहले ही मृत्यु हो गई। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? यिंग कबीले के विशेषज्ञों ने आदित्य को दौड़ाते हुए बर्फीली दहाड़ सुनाई। हालाँकि बैटल सेंट ट्राइब के विशेषज्ञों ने आदित्य की रक्षा करते हुए यिंग कबीले को अवरुद्ध करते हुए अपने भयानक आभा को जारी किया। मैंने पहले ही उसे मार डाला है, तुम्हारा क्या मतलब है, हिम्मत करो या हिम्मत मत करो। क्या आपको लगता है कि मैं आप सभी के समान हूँ? केवल यह जानना कि शब्दों के युद्ध में कैसे शामिल होना है। आदित्य ने यिंग कबीले के विशेषज्ञों पर नज़र डाली। यिंग कबीले से वह व्यक्ति पहले मेरे समान स्तर का था, फिर भी वह एक भी वार का सामना नहीं कर सका। पैरागॉन स्वॉर्ड संप्रदाय के लिए भी यही बात लागू होती है। मुझे आश्चर्य है कि आप सभी के पास क्या योग्यता है। मेरे सामने इतनी ज़ोर से भौंकने की हिम्मत। यह फीनिक्स हड्डी अवशेष मज़बूत का है। यदि आप सभी इसके लिए युद्ध शुरू करना चाहते हैं तो मैं सहर्ष उपकृत होऊँगा। अब आदित्य भी एक अमर राजा विशेषज्ञ थे, उनमें स्वाभाविक रूप से एक का असर था। दुनिया भर में उसके दुश्मन थे, खासकर पूर्वी क्षेत्रों में उसके जीवन को चाहने वालों की संख्या मूल रूप से अनगिनत थी। उसने कुछ और बनाने में कोई आपत्ति नहीं की। चूँकि ये लोग उसे अपमानित और अपमानित करना चाहते थे, इसलिए वह उन्हें चुकाने के लिए सबसे सीधा तरीका इस्तेमाल करेगा। अगर वह मार सकता है तो मार डालेगा, अगर वह उन्हें मार सकता है तो मार डालेगा।
यदि वह नहीं कर पाता तो वह इन सभी ऋणों को चुकाने से पहले भविष्य में और अधिक शक्तिशाली होने तक प्रतीक्षा करता। मज़बूत के रास्ते पर पीछे हटने से उसके विरोधी अधिक से अधिक दबंग हो जाएँगे। कभी कभी केवल पर्याप्त प्रभावशाली तरीके से कार्य करके वह दूसरों को अपने से डरने और सम्मान देने का कारण बनता है। पीकस्टेज अमर राजा, यिंग कबीले और पैरागॉन तलवार संप्रदाय के विशेषज्ञों ने बैटल सेंट ट्राइब के विशेषज्ञों से निकलने वाली शक्ति को महसूस किया। शिखरवस्था के अनेक अमर राजाओं के प्रभामंडल ने उस क्षेत्र में बाढ़ ला दी, जो चरम सीमा तक भयानक था। आपका कानून डोमेन एक प्रकार की सहज तकनीक का अभ्यास करने से स्थापित हुआ प्रतीत होता है। वह क्या है? इस समय फेरोक रेस के विशेषज्ञ ने आदित्य को घूरते हुए शांति से पूछा। आदित्य ने उसकी ओर देखा पर कोई उत्तर नहीं दिया। जब फोरोक विशेषज्ञ ने आदित्य को उसकी उपेक्षा करते देखा तो वह ठंडी हँसी, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो यह प्राचीन सम्राट यी की खोई हुई गुप्त कला होनी चाहिए, भगवान का हाथ है ना? यह सोचने के लिए कि उजाड़ पहाड़ों में एक दानव वास्तव में इस गुप्त कला को पहचानने में इतना ज्ञानी होगा, आदित्य बोला। अमर लोगों के मनुष्य हमारी क्षमताओं के बारे में कैसे जान सकते हैं? केवल एक गुप्त कला, इसके बारे में जानने की तो बात ही छोड़िए, हमारे उजाड़ पर्वतों के दानव देवता पिछले युगों में अमर लोगों के आपके तथाकथित प्राचीन सम्राटों से कमज़ोर नहीं हैं। फोरोक ने अपने आसपास के मानव विशेषज्ञों की अनदेखी करते हुए घमंड से बात की। ये इंसान हमारे इलाके में हमसे लड़ना चाहते हैं, फोरोक ने सुनहरी कौए की ओर तिरस्कारपूर्वक हँसते हुए देखा। शायद उन्हें हमारी ताकत के स्तर के बारे में कोई जानकारी नहीं है, सुनहरे कौवे ने उपहास किया, उसकी आवाज़ में एक पूर्ण अहंकार भरा हुआ था। वे मानते हैं कि हम उनसे डरते हैं? क्या वे नहीं जानते कि हम केवल इस बात पर चर्चा कर रहे हैं कि यह फीनिक्स अस्थि अवशेष हमारी किस जाति का होना चाहिए? फोरोक जारी रहा, आदित्य और अन्य मानव विशेषज्ञों की उपेक्षा करते हुए दो राक्षसों ने स्वाभाविक रूप से बातचीत की। समय बर्बाद करना बंद करो। जो कोई भी सबसे अधिक मारता है, उसे फीनिक्स अस्थि अवशेष प्राप्त करने का अधिकार प्राप्त होगा। इसके बारे में क्या ख्याल है? सुनहरा कौआ बोला। ज़रूर, फोरोक ने सिर हिलाया। इसके बाद उनकी बॉडी ट्रांसफॉर्म हुई। उनके परिवर्तन में रॉक्स और फीनिक्स रेस दोनों के अनूठे पहलू शामिल थे। उसने अपने विशाल पंखों को फैलाकर सूर्य को धुंधला कर दिया। उसके रक्तलाल पंजे अतुलनीय रूप से तेज रोशनी के साथ चमकते थे। उधर वह सुनहरा कौआ धूप की लपटों में स्नान कर रहा था। उनके तीखे पंजे एक सुनहरी भाले को जकड़े हुए थे, जो दुनिया में सब कुछ परिष्कृत करने में सक्षम था। संत भगवान सावधान रहें। ये दो राक्षसी नस्लें बेहद मज़बूत हैं। बैटल सेंट ट्राइब के विशेषज्ञ आदित्य के सामने खड़े हो गए, उन्हें याद दिलाते हुए कि उन्हें इन दो राक्षसों से खतरा महसूस हो रहा था। ये दोनों राक्षस शिखर स्तर के अमर राजा थे और उनकी बातचीत से वे अपनी जातियों के भीतर असाधारण चरित्र प्रतीत होते थे और शाही गुटों का हिस्सा हो सकते थे। बस अचानक एक प्रचंड हवा का झोंका आया। इससे पहले कि कोई प्रतिक्रिया कर पाता, खून के रंग का जहरीला अपने मूल स्थान से पहले ही गायब हो चुका था। वह अविश्वसनीय चपलता के साथ तेज़ी से आगे बढ़ते हुए लाल बिजली की एक लकीर में बदल गया।
अब जबकि अमर इंद्रियों को अवरुद्ध कर दिया गया था, किसी के पास अपनी दृष्टि के माध्यम से अपनी गतिविधियों को ट्रैक करने का कोई रास्ता नहीं था। यह असाधारण रूप से तेज आकाश रॉक की गति थी। बूम एक ज़ोर की आवाज़ सुनाई दी और यिंग कबीले के एक शक्तिशाली अमर राजा पर प्रहार किया गया, जो एक लहूलुहान व्यक्ति में बदल गया और उसका पूरा शरीर चकनाचूर हो गया, एक पल में मर गया। इससे पहले हम बाहर इस जहरीले जानवर से नहीं मिले थे। ज़ाहिर है, उनकी दौड़ में उनकी स्थिति बेहद ऊँची है। यह देखकर सदाबहार लोंगहाओ के चेहरे पर भारीपन आ गया। वह संकट की तीव्र भावना महसूस कर सकता था। दूसरी ओर सोने के कौवे ने भी अभिनय किया। एक अमर राजा विशेषज्ञ के माध्यम से भेदते हुए सुनहरी सूरज की भाली निकली, जिसमें सूर्य की लपटों की छोटी छोटी गेंदें दिखाई दी। वह अमर राजा तड़प तड़प कर रो पड़ा। गड़गड़ाहट शक्तिशाली प्रभामंडल आगे बढ़ा। फोएरोक और गोल्डन क्रो दौड़ के अन्य विशेषज्ञों ने इस समय काम किया, अपने शक्तिशाली प्रभामंडल को प्रकट किया, जो मनुष्यों को मारना चाहते थे। प्रारंभिक चरण के अमर राजाओं के लिए वे मूल रूप से इस तरह के एक गहन युद्ध में तोप का चारा थे। रक्तरंजित प्रकाश की एक लकीर आदित्य की ओर चली। हालाँकि बैटल सेंट ट्राइब के विशेषज्ञ उसके सामने खड़े थे। वे एक साथ गर्जना करते थे, जैसे युद्ध के संत आगे बढ़ सकते थे, ताड़ के निशान प्रकट कर रहे थे जो एक अदम्य शक्ति के साथ बह गए थे। टकराना तेज धमाकों ने हवा को दहला दिया। पहले से ही शक्तिशाली फोरोक ऊपर की ओर उड़ गया क्योंकि उसने मनुष्यों पर तिरस्कार के साथ नज़र डाली। आप लोगों की ताकत का स्तर खराब नहीं है, लेकिन दुख की बात है कि आप सभी अच्छे नहीं हैं। जैसे ही उसने बात की, उसका रक्तरंजित शरीर भयानक फीनिक्स की लपटों से जलने लगा, वह सब कुछ झुलसाना चाहता था। वह एक बार फिर लाल बिजली की लकीर में बदल गया, मूल रूप से कोई नहीं था जो उसकी गतिविधियों को ट्रैक कर सके। संत भगवान, उसकी गति बहुत तेज है। पीछे हटना हमारा सबसे अच्छा विकल्प है। आदित्य की आँखें चमक उठीं। फोएरोक जाति के एक शिखर विशेषज्ञ के पास वास्तव में ऐसी भयानक युद्ध क्षमता थी। सही, आदित्य ने तुरंत पीछे हटने की आज्ञा दी। उनके लोगों का समूह पीछे हट गया और उनमें से कई इन राक्षसों के हमलों का सामना करने में सक्षम नहीं थे। वे केवल इस अस्थि अवशेष को छोड़ना चुन सकते थे। न केवल आदित्य के समूह के लिए, बल्कि प्रतिद्वंद्वी तलवार संप्रदाय और यिंग कबीले के विशेषज्ञों ने भी पीछे हटने का फैसला किया। वे दो राक्षसी साथी बहुत शक्तिशाली थे। उन्हें सम्राट क्षेत्र के नीचे अजय कहा जा सकता है। राक्षसों ने बहुत दूर पीछा नहीं किया। डेमोंगोर पर्वत के प्रकट होने के साथ सौभाग्य के अनगिनत मुकाबलों ने उनका इंतज़ार किया। इन तुच्छ मानव साधकों का पीछा करने के लिए उनके पास न तो समय था और न ही मनोत्साह। अफसोस की बात है। हड्डी के अवशेष पर उकेरे गए रनों में कुछ शक्तिशाली जन्मजात तकनीकें हो सकती हैं और यहाँ तक कि विरासत गुप्त कला की संभावना भी हो सकती है। नानफेंग मिंग्यू ने आह भरी। उस राक्षसी जानवर में स्काई रॉक्स और फीनिक्स रेस दोनों की क्षमताएँ हैं।
वह सोने का कौआ अत्यंत शक्तिशाली भी है। यदि वे कुछ विरासत गुप्त कलाओं को समझने में कामयाब हो जाते हैं तो वे निश्चित रूप से अत्यंत भयानक अस्तित्व बन जाएँगे। कोई आश्चर्य नहीं कि उन्होंने हम मनुष्यों के उजाड़ पहाड़ों में प्रवेश करने की परवाह नहीं की। यह स्थान उनका क्षेत्र है और यहाँ तक कि अगर सौभाग्य भी है तो हम इसे उनसे छीन नहीं पाएँगे। सदाबहार लोंघो की स्थिति असाधारण थी, लेकिन वह अपने राक्षसी विरोधियों की ताकत को स्वीकार किए बिना नहीं रह सका। अभी अमर लोगों को शायद यह खबर पहले ही मिल चुकी है। इसके पहले हर शक्ति सीमित संख्या में विशेषज्ञ ही यहाँ भेजती थी, लेकिन इस खबर के चारों ओर फैलने के बाद हर बड़ी शक्ति के ज्यादातर विशेषज्ञ जरूर यहाँ आते थे, जिनमें शिखर पर खड़े सबसे मजबूत व्यक्ति भी शामिल थे। उस समय उजाड़ पर्वत के राक्षसों के पास अब और लाभ नहीं हो सकता है, नानफेंग मिंग्यू ने बात की। वह चाहे जो भी हो, इस डेमोंगोड पर्वत पर एक हिंसक तूफान इकट्ठा हो रहा है। यहाँ तक कि पवित्र अकादमी भी इतनी जीवंत नहीं थी। आदित्य ने क्षितिज की ओर देखा, उसकी आंखों में प्रत्याशा का अंश भर गया। वह स्वाभाविक रूप से लिटिल रास्कल को आने के लिए एक संकेत भेजने के इरादे को समझ गया। उसके पास एक अतुलनीय रूप से शक्तिशाली आदिकालीन सर्वोच्च दानव की वंशावली थी। हो सकता है इस डेमोंगोड पर्वत में उसका सौभाग्य भी होगा। देव पर्वत अतुलनीय रूप से विशाल था। यह इतना विशाल था कि कोई इसकी कल्पना भी नहीं कर सकता था। राक्षसी जानवरों के झुंड सभी इसमें भाग गए, साथ ही साथ अमर लोगों के विशेषज्ञ एक के बाद एक आ रहे थे। लेकिन फिर भी अनगिनत राक्षसों से पहले अमर लोगों के मनुष्य सभी की तुलना में बहुत कम लगते थे। आदित्य अपने रास्ते पर चलता रहा, उस प्राचीन शिखर की ओर बढ़ रहा था जो सभी स्वर्ण प्रकाश को विकीर्ण कर रहा था। यह देखना चाहता था कि क्या यहाँ कोई रहस्य है। वहां के सफर में उनके ग्रुप ने कई चौंकाने वाली चीजें देखी। राक्षसी जीवों के विकास को पूरा होने में एक ही दिन लगा। स्वाभाविक रूप से राक्षसों की संख्या की तुलना में जो सफलतापूर्वक विकसित हुए, मरने वालों की संख्या केवल खगोलीय थी। डेमोंगोड पर्वत के भीतर के मैदान लाशों से भरे हुए थे। आदित्य और उसके समूह ने स्वाभाविक रूप से कई राक्षसी जानवरों को भी मार डाला जो उनके लिए परेशानी की तलाश में गए थे। हमारी गति बहुत धीमी है। कई महीनों के बाद आदित्य ने दूर से देखते हुए धीमी आवाज में बात की। जहां कहीं से वे गुजरे उन्हें राक्षसों ने पहले ही साफ कर दिया था। यहाँ बहुत सारे राक्षस थे और जब वे स्काई ब्रेक सिटी में थे, उजाड़ पहाड़ों के राक्षस इसके लिए पहले से ही तैयार थे और यहाँ तक कि राक्षस सम्राट भी उनका नेतृत्व कर रहे थे। स्वाभाविक रूप से जितने भी दुर्लभ खजाने पाए जाते हैं वे पहले ही उन्हें प्राप्त हो चुके होते हैं। उजाड़ पर्वत के राक्षस संख्या में अनगिनत हैं और शाही गुटों में से कई ऐसे हैं जो बेहद शक्तिशाली हैं। हमें बस यह देखना है कि फोरॉक जाति की गति कितनी तेज है और हम समझेंगे कि वे कितने भयानक हैं। अगर हम तेजी से उनका मुकाबला करेंगे तो हम निश्चित रूप से हार जाएंगे। सदाबहार लोंघाओ ने अपना सिर हिला दिया। इसके अलावा हमने देव पर्वत के इतने विशाल होने का अनुमान नहीं लगाया था। हम इसके अंत तक नहीं पहुंच पाएंगे। ऐसा लगता है कि आगे कुछ इमारतें हैं। इस समय बैटल सेंट जनजाति के एक शिखरचरण के अमर राजा ने बात की। दूर की ओर घूरते हुए आदित्य के समूह की आंखें टिमटिमा उठीं। उन्होंने अपनी गति बढ़ा दी जबकि उनके दिल तेज हो गए। वे आगे इमारतें नहीं थीं, बल्कि पहाड़ों के भीतर बने राक्षस शहर थे जो अंतहीन रूप से फैले हुए थे।
ये दानव शहर डेमोंगोर पर्वत के तल के चारों ओर बनाए गए थे। राक्षसों का शहर यहाँ वास्तव में अनगिनत राक्षसों से भरा शहर है। आदित्य का समूह गेट की ओर चला और आगे की ओर देखता रहा। यह शहर बेहद पुराना था, एक प्राचीन एहसास बिखेर रहा था। राक्षसी ची को भीतर महसूस किया जा सकता है और राक्षसी ची को उजाड़ पहाड़ों के राक्षसों द्वारा पीछे छोड़ दिया जाना चाहिए जो पहले यहाँ से आए थे। हम भगवान पर्वत के रहस्य के करीब और करीब आ रहे हैं। वे शक्तिशाली दानव सम्राट और अमर सम्राट शायद पहले ही पहाड़ पर चढ़ना शुरू कर चुके हैं। नानफेंग मिंग्यू ने बात की। हमारी अमर इंद्रियाँ प्रतिबंधित हैं, हमारे लिए चीज़ों को दूर से महसूस करना असंभव है। हम केवल अपनी दृष्टि का उपयोग कर सकते हैं और यहाँ के रहस्यों को जानने का प्रयास कर सकते हैं। हालाँकि इसने हमें कुछ परेशानी से भी बचाया, आदित्य बोला। यदि अमर इंद्रियों को प्रतिबंधित नहीं किया जाता तो बहुत से लोग निश्चित रूप से अपनी स्थिति पर ताला लगा देते और उन्हें मारने की कोशिश करते। अमर इंद्रियों के बिना इस असीम विशाल पर्वत श्रृंखला में दूसरे समूह का सामना करना इतना आसान नहीं था। चल दर दानव नगरी में प्रवेश करने पर उन्होंने पाया कि इस नगर पर शक्तिशाली अमर राजाओं का कब्जा था, जो हर जगह देखे जा सकते थे। ये पात्र अमर लोगों के अमर राजाओं के समकक्ष थे। दानव राजा अमर राजाओं के समान थे, उस स्तर तक पहुँचना बहुत कठिन है। हालाँकि यह देखते हुए कि निर्जन पर्वत कितने विशाल हैं और डेमोंगोर पर्वत की उपस्थिति के साथ यहाँ राक्षसों की संख्या स्वाभाविक रूप से बेहद चौंकाने वाली थी। केवल राजा के राज्य में यह अज्ञात था कि वहाँ कितने राक्षस थे। नगर में प्रवेश करने के बाद वे गहराई की ओर बढ़ते रहे। उनके लक्ष्य नहीं बदले, देव पर्वत उनके लिए आकर्षण का सबसे बड़ा स्रोत था। क्या चल रहा है? इस समय कई अमर राजा एक स्थान पर घूरते हुए जम गए। वहाँ पर एक राजसी दानव महल देखा जा सकता था। वहाँ से राक्षसी ची के भयानक झोंकों को निकलते हुए महसूस किया जा सकता था। अगले ही पल उन्हें महल से राक्षसों की बनी एक सेना बाहर निकलती दिखाई दी। यह आदित्य के समूह ने महसूस किया कि उनके दिल कांप रहे हैं। दानव राजाओं की एक सेना, जिसमें सैकड़ों लोग हैं। वे वास्तव में प्रभावशाली थे क्योंकि उनकी शैतानी चीने क्षेत्र में हर चीज को अपनी चपेट में ले लिया था। इस क्षण उनकी अमर इंद्रियों के प्रतिबंधित होने के नुकसान प्रकट हुए। जब दानव सेना उनके इतने करीब थी तभी वे इसे महसूस कर पाए और खतरे को महसूस कर सके। वे सभी मौत के सैनिक हैं, नानफेंग मिंग्यू अचानक बोले। आदित्य और उसके समूह को तब पता चला कि यद्यपि इस सेना की आभा बहुत भयानक थी, वे वास्तव में राक्षस नहीं लगते थे। वे मौत की आत्माओं की तरह थे, जो राक्षसों के शरीर को उधार लेते थे, लेकिन उनकी ताकत ही असली सौदा थी। क्या उजाड़ पहाड़ों के भीतर कोई अनोखा स्थान हो सकता है, जिसके कारण इनका जन्म हुआ हो? ऐसा लगा कि यही एकमात्र व्याख्या है। हर कोई चलो चलते हैं, आदित्य बोला। जैसे ही सेना ने उनकी ओर बढ़ना शुरू किया, उनका समूह तुरंत पक्षों की ओर बढ़ गया, स्पष्ट रूप से उनके अस्तित्व की भी खोज की। सेना को आसपास के राक्षसों की परवाह नहीं थी, उनका लक्ष्य आदित्य का समूह लग रहा था। उनका उद्देश्य मानव कृषकों पर नजर रखना प्रतीत होता है।
हम अलग होने की कोशिश क्यों नहीं करते? आदित्य बोला। उनके समूह के भीतर तीन टीमों ने सिर हिलाया। आदित्य और बैटल सेंट ट्राइब के लोग एक दिशा की ओर भागे, जबकि एवरग्रीन लोंगहाओ और उनके समूह के साथ साथ दक्षिणी फीनिक्स कबीले के सदस्य दो अन्य दिशाओं में चले गए। हालाँकि आदित्य के अनुमान की पुष्टि करते हुए, उन सभी का पीछा करते हुए सेना भी तीन में विभाजित हो गई। ये डेथ स्पिरिट्स सिर्फ़ इंसानों को निशाना बना रहे थे। विभाजन जारी रखें। क्यू यू मेरे पीछे आओ, आदित्य बोला। उसके बाद बैटल सेंट ट्राइब के विशेषज्ञ सभी और अलग हो गए। इस पल में सेना के वे दानव राजा इससे पहले कि वे भी झिझके, छोटी टीमों में टूट गए, जिन्होंने पीछा करना जारी रखा, लेकिन क्यूई और आदित्य का पीछा करने वालों की संख्या पहले की तुलना में बहुत कम थी। कुछ देर भागने के बाद आदित्य ठिठक गया। उसने की यू से बात की, क्या तुम उन्हें संभालने में सक्षम हो? एक समस्या नहीं है क्यूई यू ने सिर हिलाया। वह मुड़ा और आकाश को हिला देने वाली तेज गर्जना देते हुए बाहर निकल गया। एक दैवीय वानर की अभिव्यक्ति प्रकट हुई और एक और गर्जना के साथ वानर ने मुक्का मारा, जिससे मुट्ठी की परछाइयाँ क्षेत्र को ढकने लगी, जिससे कई भयानक विस्फोट हुए। उन मौत की आत्माओं की एक के बाद एक मृत्यु हो गई और क्यू यू ने उत्पात मचाना जारी रखा, अच्छे उपाय के लिए आसपास के राक्षसी जानवरों को मार डाला। संत भगवान अधिक सावधान रहना सबसे अच्छा है क्यू यू ने याद दिलाया। वे सार्वजनिक रूप से आदित्य को संत भगवान के रूप में संदर्भित करने में सक्षम नहीं थे, लेकिन इस रहस्यमय क्षेत्र में जहाँ अमर इंद्रियों को प्रतिबंधित किया गया था, उनके लिए आदित्य को सीधे संत भगवान कहना अधिक सुविधाजनक था। हम यह सोचने के लिए कि इस दानव शहर में वास्तव में इतने सारे दानव राजा मृत्यु आत्माएँ हैं, आदित्य थोड़ा चौंक गया। उन दोनों ने दिशा बदली और डेमोंगोर पर्वत की ओर बढ़ते रहे। रास्ते में उन्हें कई राक्षसों के महल दिखाई दिए। यह दानव शहर विभिन्न शक्तिशाली बड़े राक्षसों का क्षेत्र प्रतीत होता था और इन महलों के स्वामी सभी राक्षस राजा थे। वह क्या है? क्यूई ने एक यादृच्छिक दिशा की ओर इशारा किया। दो शक्तिशाली उजाड़ भेड़िया राजाओं को वहाँ एकत्रित होते देखा जा सकता था। वे इस समय एक रक्तरंजित मूर्ति को घूर रहे थे, जो एक रहस्यमयी ऊर्जा विकीर्ण कर रही थी। एक क्षण बाद भेड़ियों के राजाओं के शरीर ने भी एक लाल चमक बिखेरी, जैसे कि वे जागरण के बीच में हों। क्या ऐसा हो सकता है कि इस विशेष दानव महल में उनकी जाति के पूर्वज द्वारा छोड़ी गई विरासत हो? यह उनकी क्षमता को प्रज्वलित करने में सक्षम होना चाहिए। आदित्य धीमी आवाज़ में बोला। उसके बाद भेड़ियों के राजाओं में से एक ने एक लंबी चीख निकाली और आदित्य और क्यूई यू की हैरान कर देने वाली निगाहों के नीचे भेड़िया राजा का शरीर बड़ा होने लगा। उसकी पीठ के पीछे खून के रंग के पंखों का एक जोड़ा दिखाई दिया क्योंकि उसके चार पैर अधिक मांसल हो गए और उसके पंजे भी तेज हो गए। इसके चारों ओर खून के रंग की रहस्यमयी लकीरें भी घूमती देखी जा सकती हैं। ऐसा लगता है जैसे संत भगवान सही हैं। इन भेड़ियों को एक उच्च श्रेणी की रक्तरेखा नहीं माना जा सकता है, लेकिन कभी कभी उनके बीच भेड़िया राजा भी होंगे। हालाँकि उनके रक्तरेखा की सीमाओं के कारण वे आगे विकसित नहीं हो पाए और उन्हें अन्य तरीकों पर निर्भर रहना पड़ा, कि यू बोली। आदित्य ने सहमति में सिर हिलाया। ऐसा लगता है कि कई दानव राजा वहाँ किसी चीज़ के लिए लड़ रहे हैं क्यू यू ने दूसरी दिशा में इशारा किया। इसके अलावा वहाँ वास्तव में बहुत सारे अस्थि अवशेष हैं।
प्रत्येक हड्डी के अवशेष तेज रोशनी से जगमगा उठे, मरने से पहले राक्षसी जानवर की छाया दिखाई दे रही थी। भ्रूण अस्थि अवशेषों की शक्ति से बनने वाले बड़े राक्षसों के कई अनुमान थे। रहस्यमय ऊर्जा को महसूस करते ही कई राक्षस राजा वहाँ एकत्र हो गए। सौभाग्य हर जगह है। उजाड़ पहाड़ों के राक्षस अब वास्तव में विकसित होने जा रहे हैं, आदित्य ने आह भरी। जब से उन्होंने यहाँ प्रवेश किया, उन्होंने अपने चारों ओर राक्षसों को रूपांतरित और विकसित होते देखा। संत भगवान, आप भी राक्षसी ऊर्जा की खेती करते हैं, है ना? क्या आप राक्षसों के महलों पर एक नज़र डालना चाहते हैं और देखना चाहते हैं कि क्या वे आपकी कोई मदद कर सकते हैं? क्यूई यू ने सुझाव दिया। हालाँकि आदित्य ने रुकने का कोई इरादा नहीं रखते हुए आगे बढ़ना चुना। आपने इसे अपने लिए भी देखा है। जब से हम उजाड़ पहाड़ों में प्रवेश करते हैं और डेमोंगोर पर्वत के करीब जाते हैं, तब से हर जगह अच्छे भाग्य की झलक मिल सकती है। हम जितने गहरे प्रवेश करते हैं, उतना ही बड़ा सौभाग्य प्रदान किया जाता है। यदि हम अंत तक सभी तरह से आगे बढ़ते रहें तो क्या पाया जा सकता है? आदित्य ने क्षितिज की ओर देखा, उसकी आँखें प्रत्याशा से चमक रही थीं। हालाँकि हम जितने गहरे प्रवेश करते हैं, राक्षस उतने ही अधिक शक्तिशाली होते हैं, जिसके परिणामस्वरूप उच्च स्तर का खतरा होता है। वास्तव में इनमें से कई राक्षस बहुत बुद्धिमान हैं, केवल एक वर्षा प्राप्त करने के लिए पर्याप्त खुश हैं। कि यू कुछ चिंतित थी। आदित्य दानव पर्वत के रहस्य का पता लगाना चाहता था और हालाँकि वह आदित्य के दिल में महत्वाकांक्षा को समझ गया था, वह समझ सकता था कि खतरे का स्तर बेतहाशा बढ़ रहा था जितना वे आगे बढ़ रहे थे। इसके अलावा संत भगवान एक मानव थे। क्यों यू मैं तुम्हारे इरादों को समझती हूँ। आपको कोशिश करनी चाहिए और एक ऐसी विरासत ढूंढनी चाहिए जो आपके लिए भी उपयुक्त हो, आपको मेरे पीछे पीछे चलने की कोई आवश्यकता नहीं है। आदित्य बोला। संत भगवान क्यूई यू की अभिव्यक्ति बदल गई। लेकिन इससे पहले कि वह कुछ और कह पाता, आदित्य ने अचानक भारी मात्रा में राक्षसी क्यूई विकीर्ण की और वह एक विशाल चट्टान में बदल गया जिसने आकाश को मिटा दिया। वह एक वास्तविक राक्षस लग रहा था और पूरी तरह से एक इंसान नहीं था। क्या आपको एहसास नहीं हुआ कि इन राक्षसों में कोई आंतरिक संघर्ष नहीं लगता है? वे अपनी तरह के खिलाफ कार्रवाई नहीं करेंगे। वे मनुष्य के समान ही हैं और सभी यहाँ हैं क्योंकि वे मज़बूत बनना चाहते हैं। जब तक दोनों पक्षों के लाभ आपस में टकराते नहीं हैं, तब तक वे सभी दानवों को विकसित होते देखने के इच्छुक हैं। आदित्य बोला, मेरे बारे में चिंता मत करो, एक राक्षस के रूप में मैं राक्षसों के हमलों से बिल्कुल सुरक्षित रहूँगा। मैंने पहले ही तय कर लिया है, आप जा सकते हैं और अपने लिए अवसरों की तलाश कर सकते हैं। जैसे ही उसने बात की, उसने अपने पंख फैलाए और सीधे डेमोंगोर पर्वत की दिशा में तेज़ी से आकाश में उड़ गया। क्यूई यू ने आदित्य के सिलहूट पर नज़र डाली और उसकी आँखें रोशनी से झिलमिला उठीं। हालाँकि संत भगवान ने उसे अपने लिए अवसरों की तलाश करने के लिए कहा और उसे पीछा न करने के लिए कहा, क्यूई यू ऐसा नहीं कर सका। कम से कम किसी तरह का खतरा होने पर वह आदित्य के पीछे पीछे ज़रूर जाते। आखिरकार, हालाँकि संत भगवान की युद्ध क्षमता मध्य चरण के अमर राजाओं के खिलाफ लड़ सकती थी, फिर भी उनकी ताकत यहाँ अजय होने के लिए अपर्याप्त थी। विशाल चट्टान के रूप में आदित्य आकाश में उड़ रहे थे। उसके रास्ते में नीचे के कई बड़े राक्षसों ने उसकी ओर देखा।
लेकिन चूँकि उसने खजाने के लिए इन राक्षसों से लड़ने का कोई इरादा नहीं दिखाया था, इसलिए किसी ने उसे रोका नहीं और वह बहुत तेज़ी से यात्रा करने में सक्षम था। जैसे ही वह आगे उड़ रहा था, जब उसने देखा कि यह दानव शहर कितना विशाल था तो वह मदद नहीं कर सकता था, लेकिन सदमे महसूस कर रहा था। ऐसा प्रतीत होता है कि प्राचीन राक्षसों द्वारा छोड़ी गई विरासतें हैं, जो हर जगह आदिकालीन युग के दौरान यहाँ रहती थीं। हालाँकि यह भी एक चौकी प्रतीत होती थी, और ऐसा प्रतीत होता था कि यह डेमोगोर पर्वत की रखवाली कर रहा है। यदि ऐसा है तो डेमोगोर पर्वत के अंदर क्या था बटा नॉवेलफुल डॉट कॉम। जैसे जैसे वह आगे बढ़ता गया, आदित्य आखिरकार देव पर्वत के और करीब आता गया। वह राक्षस शहर के अंत में आया और यद्यपि वह हवा में उड़ रहा था, फिर भी उसे देव पर्वत को देखने के लिए अपना सिर ऊपर झुकाना पड़ा। स्वर्ग के गुंबज से सटी इस पर्वत की चोटी अनंत विशाल प्रतीत होती थी। नीचे से शुरू करने के अलावा उस पर चढ़ने का कोई दूसरा रास्ता नहीं था। देव पर्वत के ऊपर चमकदार रोशनी चकाचौंध से जगमगा उठी। देव पर्वत के शिखर तक जाने के लिए केवल एक ही रास्ता है। यह रास्ता बहुत चौड़ा था। प्राचीन पथ के साथ चलते हुए आदित्य एक विशाल चट्टान के रूप में था। उसके अलावा कई विशेषज्ञ भी थे, कुछ इंसान, कुछ राक्षस जो उस पर चल रहे थे। उनमें से कई शिखर चरण के अमर या दानव राजा थे, जिनमें मध्य चरण कम था। जहाँ तक प्रारंभिक चरण के दानव राजाओं की बात है, यहाँ कुछ ही सीमित संख्या में देखे जा सकते हैं। कई शक्तिशाली राक्षसों ने अपनी आँखें उस महान चट्टान की ओर घुमाई जिसे आदित्य ने रूपांतरित किया था, उनकी आँखें तिरस्कार से चमक रही थीं। एक प्रारंभिक चरण के दानव राजा ने भी सौभाग्य की तलाश के लिए देव पर्वत पर जाने का साहस किया। यह ठीक है अगर वह सिर्फ़ देखना चाहता है, लेकिन अगर यह प्रारंभिक चरण का दानव राजा किसी भी खजाने के लिए लालच करने और उनसे लड़ने की हिम्मत करता है तो वह केवल अपनी मौत की दावत दे रहा होगा। आदित्य स्वाभाविक रूप से इस बात से परेशान नहीं होंगे कि दूसरे क्या सोचते हैं। वह केवल सुविधा के कारण एक महान चट्टान के रूप में परिवर्तित हो गया और डेमोंगोर पर्वत में प्रवेश कर गया। जब तक राक्षस उसे नहीं रोकते, तब तक वह उनकी अवमानना की निगाहों पर ध्यान नहीं देगा। आदित्य स्वयं भी जानते थे कि अमर राजा साम्राज्य के प्रारंभिक चरण में एक साधना आधार पर्याप्त से बहुत दूर था। यदि वह डेमोंगोर पर्वत के रहस्यों को जानना चाहता था तो उसे लो प्रोफ़ाइल होना पड़ा। यदि नहीं तो उसके लिए इस डेमोगोर पर्वत की चोटी पर चलने का कोई रास्ता नहीं होगा। क्या शानदार रोशनी है। वह अवश्य ही कोई प्राचीन सूर्य वृक्ष होगा, विस्मयादिबोधक की आवाज़ निकली। आगे एक अतुलनीय रूप से चकाचौंध करने वाला प्रकाश सूरज से भी तेज, शानदार ढंग से चमक रहा था। सत्य के प्रकाश से आदित्य की आँखें टिमटिमा उठीं, वह उस प्रकाश के स्रोत को अनदेखा करते हुए आगे बढ़ता गया। अब प्राचीन पथ के किनारे वह एक प्राचीन सूर्यवृक्ष देख सकता था। इस प्राचीन वृक्ष का प्रत्येक पत्ता सूर्य के समान गोले के आकार का था। इसने चकाचौंध करने वाली रोशनी और झुलसा देने वाली आभा भी बिखेरी। पेड़ के चारों ओर असंख्य सुनहरी कौवे उसकी परिक्रमा करते देखे जा सकते थे। ये अजीब किस्म के सुनहरे कौवे एक एक पत्ते के बीच छिपे रहस्यों को समझ रहे थे। उनके अलावा मनुष्यों का एक समूह भी था जो पवित्र सूर्य संप्रदाय के रूप में जाने जाने वाले अमर लोकों में एक चरम शक्ति से उत्पन्न हुआ था। उन्होंने अत्यंत उग्र सूर्य प्रकार की ऊर्जा में साधना की। इसी दौरान चीख पुकार मच गई।
एक विशाल सुनहरा सूरज कौआ पेड़ से एक पत्ता तोड़ता है और उसे धीरे धीरे चबाते हुए अपने मुँह में रख लेता है। एक क्षण बाद कौए का पूरा शरीर सूरज की तरह चमकने लगा जैसे उसके शरीर पर धधकती हुई दौड़ दिखाई देने लगी, जो चरम तक रहस्यमयी थी। एक क्षण बाद अपने पंखों के फड़फड़ाने के साथ उसने एक अथाह तकनीक का आह्वान किया, जो चमकदार रोशनी से जगमगा रही थी, जो सब कुछ नष्ट करने में सक्षम थी। अगले ही पल उसने एक और पत्ता तोड़ा और उसे चबाया, जबकि उसके चेहरे पर आनंद के भाव देखे जा सकते थे, मानो वह दुनिया के सबसे स्वादिष्ट व्यंजनों का आनंद ले रहा हो। पवित्र सूर्य संप्रदाय के सभी लोगों के चेहरे पर ठंडे भाव थे। ये स्वर्ण सूर्य कौवे विभिन्न प्रकार के स्वर्ण कौवे थे, उनके पास स्वर्ण कौवे की जन्मजात प्रतिभा थी और उन्हें सूर्य की शक्ति विरासत में मिली थी। उनके रक्तरेखा और हड्डियों के भीतर सूरज की धाराएँ थीं, लेकिन वे मनुष्य के रूप में तुलना में बहुत कमजोर थे और केवल समझने पर निर्भर रह सकते थे। इन राक्षसी जानवरों को वास्तव में स्वर्ग से प्यार था, उन्हें ऐसी क्षमताएँ दी गईं जो दूसरों में ईर्ष्या को प्रेरित करती थीं। आदित्य ने एक पल के लिए उनकी ओर देखा, इससे पहले कि वह अपने रास्ते पर चलता रहा, बिल्कुल नहीं रुका। कुछ ही देर बाद उसे एक चांदी के रंग का खूबसूरत पेड़ दिखाई दिया। इस प्राचीन पेड़ ने वास्तव में एक मानव के चेहरे का निर्माण किया और इसे केवल एक नजर के साथ कोई भी महसूस करेगा कि वह पूर्ण आकर्षण के शक्तिशाली द्वारा खींचा जा रहा है और उस पर बमबारी कर रहा है। बड़ी चट्टान हवा में उड़ती रही। चोटी के रास्ते में आदित्य ने अपने दृष्टिकोण को चौड़ा करते हुए सभी प्रकार के चमत्कारिक दृश्य देखे क्योंकि वह केवल प्रशंसा में आहें भर सकता था कि यह देव पर्वत कितना अद्भुत लग रहा था। यदि कोई कहे कि इस पवित्र भूमि की बाहरी सीमा पर पौधे सामान्य राक्षसी जानवरों को विकसित करने में सक्षम थे तो इसमें कोई संदेह नहीं है कि यहाँ के खजाने शक्तिशाली राक्षस राजाओं को बदलने या यहाँ तक कि अगले स्तर तक विकसित होने की अनुमति देने में सक्षम हैं। आदित्य ने जारी रखा। अंत में जब वह प्राचीन पथ पर एक निश्चित बिंदु पर आया तो वह रुक गया। रास्ते के किनारे एक विनाशकारी आभा हवा भर गई। विनाश का प्रकाश देवता पर्वत की चमक से जुड़ा हुआ है। वहां एक प्राचीन लता राजा था जो आसमान में ऊपर उठा हुआ था, जिसमें से कई नयनवेले और कोमल पत्ते निकल रहे थे, बंद हो रहे थे और खुल रहे थे, आंखें जैसी लग रही थीं जिससे लोग सम्मोहन की स्थिति में आ सकते थे। इस विशाल लता के नीचे शक्तिशाली राक्षसों और असाधारण मानव विशेषज्ञों सहित कई भयानक विशेषज्ञ देखे जा सकते थे। यह इविल गॉड रेस का टोटेम ट्री है। आप कहाँ देख रहे हैं? आदित्य की ओर देखते हुए एक फीरोक वहां से गुजरा, जब वह बर्फीला ढंग से बोल रहा था। आसपास का जंगल अतुलनीय रूप से विशाल था। फोएरोक जाति ने हमेशा रॉक और फीनिक्स जाति का तिरस्कार किया था, इसलिए इस गुजरते हुए फोरोक ने आदित्य को हे दृष्टि से देखा। मैं बस इधर उधर देख रहा हूँ, आदित्य की आवाज धीमी थी क्योंकि उसमें से राक्षसी ची निकली थी। हम वह फोरोक प्रकाश की किरण में बदल गया और दूरी में गायब हो गया। आदित्य ने वास्तव में इस प्राचीन लता के नीचे रहना चुना। यहाँ वास्तव में इविल गॉड रेस के कई राक्षस थे। उन सभी ने अपने प्रभामंडल को फैलाया है, एक भारी राक्षसी शक्ति को विकीर्ण करते हुए जो सब कुछ नष्ट करने में सक्षम है।
उनमें से कुछ दुष्ट देवता भी थे, जिनकी आँखों से पहले ही खून निकल चुका था, क्योंकि उनके शरीर के भीतर विनाशकारी ऊर्जा प्रज्वलित हो गई थी, जिससे वे देखने में बेहद भयानक थे। जगाना इविल गॉड रेस के कुछ अन्य विशेषज्ञों ने जब यह देखा तो उनके चेहरे पर उत्तेजना के भाव थे। यह उनकी इविल गॉड रेस का जागरण था। कई सर्वोच्च दानव जातियाँ थीं जिनके पास असाधारण रक्त संबंध थे जिन्होंने उनकी क्षमता को बढ़ाया। हो सकता है कि इन वंशों की असली शक्ति जन्म से ही जागृत न हो, लेकिन जैसे जैसे राक्षस मज़बूत होते गए धीरे धीरे खुद को अनलॉक कर लेंगे। केवल राक्षसों के लिए ही नहीं, बल्कि रक्त संबंधी शक्तियों वाले कई मनुष्य भी थे जो समान थे। एक उदाहरण बैटल सेंट ट्राइब था। साथ ही, इस प्रकार के जागरण को जागृति के विभिन्न अंशों में भी विभाजित किया जा सकता है। बैटल सेंट ट्राइब के इतिहास को देखते हुए उनकी पवित्र विरासत की हड्डी को किसी और ने जब्त कर लिया था, जिसके परिणामस्वरूप उनकी शेष जाति को जागने पर क्षमता की एक बड़ी गिरावट का सामना करना पड़ा। इविल गॉड रेस के लिए वे बुरी नज़र के साथ पैदा हुए थे, लेकिन उन्हें अभी भी इसे और जगाने की ज़रूरत थी। इसे उनकी जाति की विरासत शक्ति माना जा सकता है। उन लोगों के लिए जिन्होंने वास्तव में अपनी कुदृष्टि जगाई है, केवल तभी उन्हें अपनी जाति के भीतर शाही गुट के रूप में माना जा सकता है, जो सामान्य सदस्यों को पार करते हुए एक सर्वोच्च और उदात्त अस्तित्व बन जाता है। यह विशाल प्राचीन बेल राजा वास्तव में जागृति प्रक्रिया में उनकी सहायता करने में सक्षम था। इविल गॉड रेस के अलावा scorpion king race, spirit Aorus और अन्य शक्तिशाली राक्षस जातियाँ भी यहाँ थीं। वहाँ कुछ मानव कृषक भी हैं, स्काईनिबलिंग पवित्र संप्रदाय के। विशेषज्ञ साथ ही सेनलुओ अमर साम्राज्य के कुछ रईस भी हैं। उन सभी ने विनाश के कानून विशेषता की खेती की। यहाँ आदित्य का लुक कुछ हटकर लग रहा था। हालाँकि महान रॉक जाति में विविधताएँ भी थीं, अधिकांश रॉक्स केवल पवन विशेषता ऊर्जा में कुशल थे। इससे पहले किसी ने भी किसी रॉक के विनाश विशेषता में कुशल होने के बारे में नहीं सुना है, जब तक कि कोई उत्परिवर्तित महान रॉक न हो। आदित्य को किसी ने परेशान नहीं किया, वह चुपचाप बेल राजा के पास तैर गया। खुलने और बंद होने वाली पत्तियाँ बस पलक झपकने की तरह थीं, जो एक भयानक भंवर पैदा कर रही थीं जो आदित्य की चेतना को अवशोषित करना चाहती थी। आदित्य का पूरा अस्तित्व जल्द ही बेल राजा से उत्पन्न विनाशकारी आभा से आच्छादित हो गया। उसका शरीर रोशनी के साथ बहने लगा। डेमोंगोर पर्वत के शिखर तक जाने वाले प्राचीन मार्ग पर पाए गए खजाने बाहरी सीमाओं में पाए गए खजाने की तुलना में कई गुना अधिक शक्तिशाली और अत्याचारी थे। यदि किसी के पास पर्याप्त शक्ति नहीं होती, यदि वे ऊर्जा को अवशोषित करने का प्रयास करते तो वे निश्चित रूप से मर जाते। उन लोगों के लिए जो अमर राजा के दायरे में नहीं थे, वे पेड़ पर नज़र डालने से ही मर सकते थे। महाराष्ट्र के रूप में विराजमान आदित्य अब विनाश के भयानक भंवरों में घिर गया था। उसके शरीर ने वास्तव में अपने स्वयं के विनाश गुण कानूनों को विकीर्ण किया और बेल राजा से विनाशकारी शक्ति को अवशोषित कर रहा था, जिससे उसके शरीर में रक्त का मंथन शुरू हो गया। आदित्य की भौह के मध्य में एक तीसरी आँख दिखाई दी, जो राक्षसी प्रकाश से जगमगा रही थी।
यह दुष्ट बेल राजा वास्तव में मेरी क्षमता को प्रज्वलित करते हुए मेरे एक रक्तबीज की शक्ति को उत्तेजित कर सकता है, आदित्य ने चुपचाप सोचा। बेल किंग के करीब जाते हुए महान रॉक आगे बढ़ना जारी रखा। उसके बाद उसने नकल करना शुरू कर दिया कि इविल गॉड रेस के लोग क्या कर रहे थे और दुष्ट बेल राजा से विनाशकारी ऊर्जा को सक्रिय रूप से अवशोषित करना शुरू कर दिया। क्या यह महान रॉक कोटिंग डेथ है? इविल गॉड रेस के कुछ विशेषज्ञों ने आदित्य पर नजर डाली। इस चट्टान ने वास्तव में बेल राजा से विनाशकारी ऊर्जा को सक्रिय रूप से अवशोषित करने का साहस किया। इस लता की शक्ति से पहले यहाँ तक कि प्रारंभिक चरण के अमर राजाओं के लिए भी जो विनाशकारी नियम ऊर्जा विशेषता की खेती करते हैं, उनके लिए प्रतिक्रिया को सहन करना मुश्किल होगा। आदित्य द्वारा ऊर्जा को अवशोषित करने के बाद विनाशकारी शक्ति उसके शरीर के चारों ओर फैलनी शुरू हो गई, जिससे उसकी रक्तरेखा प्रभावित हुई। उसके बाद उसकी रक्तरेखा शक्ति चरम पर भयानक विनाश की विशेषता प्राप्त करने के लिए लग रही थी। जिस बात ने आदित्य को और भी चौंका दिया, वह यह था कि उसके वंश की शक्ति रूपांतरित होती दिख रही थी। यह ऐसा था मानो कोई रहस्यमय शक्ति थी जो वर्तमान में उसके रक्तरेखा के भीतर विकसित हो रही थी। इविल गॉड रेस का टोटेम ट्री दुष्ट देवताओं की रक्तरेखाओं में वंशानुक्रम शक्ति को सक्रिय कर सकता है, जिससे वे अपनी बुरी नजर जगा सकते हैं। मेरे लिए मेरे पास एक अत्यंत शक्तिशाली राक्षस का सर्वोच्च रक्त है और मैं विनाश के नियम की खेती भी करता हूँ। यह सोचने के लिए कि मैं इस बल को जगाने के लिए भी उधार ले सकता हूँ। क्या ऐसा हो सकता है कि मेरी रगों में दौड़ने वाला रक्त दुष्ट देवताओं की तुलना में समान श्रेणी का हो या उससे भी अधिक शक्तिशाली हो? आदित्य ने चुपचाप सोचा। वह जानता था कि उसका वंश कितना असाधारण था। यदि वह इविल गॉड रेस की आंखों की तकनीकों का भी उपयोग कर सकता है तो इसका मतलब यह था कि उसकी रक्तरेखा इविल गॉड रेस के गुणों को पूरी तरह से दोहराने या बदलने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली थी। विनाश की रोशनी से घिरे महान चट्टान ने अंदर और बाहर सांस ली, लेकिन वह फिर भी अवशोषित होता रहा। उसी समय उनकी तीसरी आंख आगे की ओर झांकी। वह देखना चाहता था कि क्या वह इविल गॉड रेस की इविल आई तकनीक का उपयोग कर सकता है। यहाँ तक कि अगर यह रहस्यमय शक्ति उसे पूरी तरह से जगाने में मदद करने में सक्षम नहीं होती तो यह पहले से ही बहुत अच्छा होता अगर वह इसके पीछे के सार को समझ पाता। विशाल बेल राजा के ठीक सामने आदित्य रुक गया। हालांकि वह दानव पर्वत की चोटी पर पहुंचना चाहता था, लेकिन यहाँ आने का उसका उद्देश्य अपनी शक्ति को बढ़ाना था। यदि उसे यह मान्यता प्राप्त हो जाती है कि वह राक्षस जाति की तकनीकों को विकसित कर सकता है और यहाँ की विरासत और खजाने भी उसके लिए उपयुक्त थे, तो वह केवल एक इविल गॉड रेस के अलावा अन्य बड़े राक्षसों की वास्तविक विरासत सर्वोच्च तकनीकों को समझने में सक्षम हो सकता है। अधिक से अधिक विशेषज्ञ इस प्राचीन पथ पर चल पड़े। किसी ने उस महान चट्टान को परेशान नहीं किया जो दानव राजा के राज्य के प्रारंभिक चरण में था। यहाँ बहुत सारे पवित्र जानवर थे, वे सभी उजाड़ पहाड़ों के बड़े राक्षस थे। जब तक यह स्काई रॉक्स का शाही गुट नहीं था, सुनहरे पंखों वाला महान रॉक यहाँ मौजूद था। अन्य सभी रॉक्स बहुत अधिक ध्यान आकर्षित नहीं करेंगे। समय धीरे धीरे बीतता गया। आदित्य की तीसरी आंख की शक्ति अधिक से अधिक भयानक होती गई। जैसे ही उसने अपनी तीसरी आंख खोली और बंद की, विनाश का एक हल्का लेकिन भयानक भंवर देखा जा सकता था, जो वास्तव में इविल गॉड रेस की विरासत शक्ति से मिलता जुलता था। क्या यह चट्टान उत्परिवर्तित है? ऐसा लगता है कि वह बदल गया है।
साइड में किसी ने कमेंट किया। और इसी समय आदित्य ने अपनी खेती बंद कर दी। उसकी आँखों ने एक तरफ़ देखा और उस विशेषज्ञ को केवल एक भयानक विनाशकारी विशेषता वाली बुरी नज़र महसूस हुई जो उसे देख रही थी, उसे बुरी नज़र के दायरे में फंसा रही थी। हालाँकि अगले ही पल यह भावना पूरी तरह से गायब हो गई। आदित्य प्राचीन पथ पर चलते रहे। अपने रास्ते में उसने कई शाही राक्षसी जानवरों को अपनी क्षमता जगाते देखा क्योंकि उसका दिल सदमे से भर गया था। हालाँकि उनकी आँखों में दृढ़ संकल्प हमेशा की तरह दृढ़ था। स्वर्गीय दाओ पवित्र अकादमी की उपस्थिति, साथ ही उजाड़ पर्वत श्रृंखला के डेमोंगोर पर्वत की उपस्थिति, ये दोनों वर्तमान युग में बदलाव का संकेत देते हैं। एक दानव देवता और प्राचीन सम्राट का जन्म हो सकता है। और चूँकि ऐसी स्थिति में जहाँ वह दूसरों को मज़बूत होने से नहीं रोक सकता था, वह केवल खुद की ताकत में तेज़ी से बढ़ने की कोशिश कर सकता था। भले ही उनका साधना आधार यहाँ के इन बड़े राक्षसों की तुलना में कमज़ोर पक्ष पर था, फिर भी उन्हें डेमोंगोर पर्वत की चोटी पर एक नज़र डालनी थी। इसी तरह आदित्य अंत में देवगण पर्वत के एक बहुत ऊँचे स्थान पर पहुँचे। वह इतना ऊँचा था कि वह अब पर्वत के तल को नहीं देख सकता था। उसके आगे भगवान पर्वत की दिव्य चमक एक असाधारण सड़क बनाते हुए प्राचीन पथ पर नीचे गिर गई। वहाँ कई शक्तिशाली विशेषज्ञ थे जो आगे बढ़ने की हिम्मत न करके रुक गए। आदित्य वहाँ पर चला गया। उसने यहाँ शिखर शक्तियों के कई मनुष्यों के साथ साथ असाधारण बड़े राक्षसों को भी देखा। जो ज़्यादा ताकतवर थे, उनके लिए पहले यहाँ पहुँचे। जिसकी प्रतिभा जितनी अधिक होगी, वह उतना ही तीव्र होगा कि वह दानव देवता पर्वत के शिखर तक पहुँचने के लिए प्यासा होगा। आखिरकार उनके पास और अधिक ताकत के लिए तरसने की क्षमता थी। लेकिन इतना होने के बावजूद अभी उन सभी ने आगे बढ़ने में हिचकिचाहट के संकेत दिए। इस समय विशाल प्राचीन पथ पर आदित्य ने विशेषज्ञों के एक समूह को आगे बढ़ने का प्रयास करते देखा। हालाँकि उनके चलने की गति बेहद धीमी थी, प्रत्येक कदम उठाने में कठिनाई उनके शरीर पर असीम दबाव के कारण अत्यधिक कठिन लग रही थी। मनुष्यों या राक्षसों में से कोई भी ऐसा नहीं था जो हवा में उड़ सकता था, वे सभी केवल रास्ते पर चल सकते थे, कदम दर कदम आगे बढ़ते थे। इसके अलावा आदित्य ने यह भी पता लगाया कि उस समूह की गतिविधियाँ बहुत प्रतिबंधित थीं और उन पर कभी कभार ऊर्जा के हमले होते थे जो शून्य से कहीं से भी दिखाई देते थे। यह स्थान किसी के साधना आधार को अलग करने में सक्षम प्रतीत होता है, कोई धीमी आवाज़ में बोला। हम क्या आप सभी ने नहीं देखा कि पहले एक राक्षस सम्राट को भी प्रतिबंधित किया गया था? आश्चर्यजनक हमलों की शक्ति भी उसकी खेती के आधार के स्तर से मेल खाती थी। यदि कोई विरोध करना चाहता है तो वे केवल अपने मांस की कठोरता के साथ साथ अपनी अद्वितीय क्षमताओं पर निर्भर रह सकते हैं। यदि वे पर्याप्त रूप से मज़बूत नहीं हैं तो आगे बढ़ने का प्रयास करने वालों के लिए केवल मृत्यु का मार्ग है। शिखर पर चढ़ना चाहते हैं? सामान्य व्यक्तियों के पास कोई मौका कैसे होगा? राक्षसों के बीच केवल शाही गुटों के राजाओं में ही दबाव का विरोध करने की क्षमता होगी। यह स्थान हमारे उजाड़ प्रदेशों का डेमनगोर पर्वत, पवित्र भूमि, पौराणिक कथाओं का स्थान है। ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहे मनुष्य केवल मौत को दावत दे रहे हैं।
एक ठंडी और अत्याचारी आवाज़ निकली। उसके बाद एक विशाल राक्षस वानर ने प्राचीन पथ पर कदम रखा। उसने तुरंत एक भयानक दबाव महसूस किया जो उसके ऊपर उबाऊ हो गया था, लेकिन उसने फिर भी इसका विरोध करना जारी रखा, बलपूर्वक आगे बढ़ रहा था। हालाँकि उनकी गति धीमी थी, लेकिन उनकी आँखों में एक अतुलनीय दृढ़ संकल्प भरा हुआ था। ची! एक भयानक सुनहरा भाला शून्य से निकला, जो दानव वानर को निशाना बना रहा था। यह संपूर्ण स्थान एक अत्यंत शक्तिशाली संरचना को प्रकट करता हुआ प्रतीत हुआ। गर्जन उस दानव वानर ने अपने शरीर के चारों ओर एक राक्षसी चमक के रूप में क्रोध की एक चीख निकाली। भाला हवा में घूमता रहा और उसकी त्वचा में घुस गया, फिर भी वह दानव वानर के बचाव को तोड़ने में विफल रहा। आदित्य चुपचाप वहाँ तैर गया। दूरी में झांकने के कारण उसकी टकटकी तेज थी। शिखर पर चढ़ना इतना आसान नहीं लग रहा था। अधिक खतरों को सहना पड़ता था। टकराना एक आकृति जिसके चारों ओर बिजली चमक रही थी, आगे बढ़ने से पहले दबाव महसूस करते हुए आगे बढ़ी। थंडर गॉड हॉल से एक विशेषज्ञ, सभी की आँखें चमक उठीं। कुछ ही देर बाद एक छायादार आकृति शून्य से बाहर निकली और उसकी ओर दौड़ी। गड़गड़ाहट छायादार प्रक्षेपण को नष्ट करते हुए आकाश से बिजली गिर गई। एक देदीप्यमान सूक्ष्म आत्मा प्रकट हुई और उस विशेषज्ञ के चारों ओर का स्थान बिजली और गरज के क्षेत्र में परिवर्तित हो गया, जिसने शून्य से हमले को कुचल दिया। यहाँ के कई विशेषज्ञ एक के बाद एक बाहर निकले। जब आदित्य ने उन्हें रास्ते पर कदम रखते देखा तो उन्होंने भी उनके साथ चलने का फैसला किया। उस पर कदम रखने के ठीक एक पल बाद उसने अपने ऊपर दबाव डालते हुए एक अत्यधिक दबाव महसूस किया। वह उसे घुटने टेकना चाहता था। जैसे ही उसके पैर वज़न के खिलाफ पीछे धकेले गए, उसके पंजों ने रास्ते की सतह को जकड़ लिया। इस दबाव में उसके वर्तमान साधना आधार की आभा के समान शक्ति थी, जो उसे दबाने का प्रयास कर रही थी। यह जगह आम लोगों के लिए मौजमस्ती करने के लिए नहीं है। तुम्हारे जैसा एक साधारण रॉक यहाँ क्या कर रहा है? आपके पास अभी भी बाहर निकलने और खुद को विकसित करने के अन्य अवसरों की तलाश करने का समय है। अभी आदित्य से दूर नहीं, शाही गुट की एक ऊँची सुनहरी पंखों वाली महान चट्टान उस पर भौंकने लगी। चट्टान का शरीर पूरी तरह से सुनहरा था और एक सुनहरी चमक बिखेर रहा था। जब शून्य से आश्चर्यजनक हमले उसकी ओर बढ़े तो वे सभी उसकी रक्षा को तोड़ने में असमर्थ थे। स्पष्ट रूप से इस स्थान में अपने सख्त शरीर वाले राक्षसों ने मनुष्यों की तुलना में एक लाभ का आनंद लिया। मैं इसे आजमाना चाहता हूँ, आदित्य की आवाज़ कर्कश थी। चूँकि वह एक रॉक में बदल गया, वह स्वाभाविक रूप से दूसरों को यह मानना चाहता था कि उसकी असली पहचान एक रॉक के अलावा और कुछ नहीं थी। उसे अवमानना में कोई आपत्ति नहीं थी, यही वह प्रभाव था जो वह चाहता था। तिरस्कार की दृष्टि से देखे जाने पर ही वे राक्षस राजा महसूस करेंगे कि वह उनके साथ खजानों का मुकाबला करने के लिए योग्य नहीं था, जिसके परिणामस्वरूप उसके लिए अवसर की कमी थी। वास्तव में अज्ञानी एक विशाल मशाल अजगर उसके पास से गुजरा, जो एक भव्यता को उजागर कर रहा था। यहाँ तक कि उसके जैसा एक साधारण चट्टान भी भगवान पर्वत की चोटी पर चढ़ने की कोशिश करने की हिम्मत करता है। वह केवल एक चींटी है जो पेड़ को हिलाने की कोशिश कर रही है, आकाश और पृथ्वी की विशालता को नहीं जानती। हालाँकि हम सभी जो यहाँ झिझक रहे हैं, उनकी तुलना में उन्हें साहसी माना जा सकता है।
हमें किसका इंतजार है? उसके बाद बड़े से बड़े राक्षसों ने प्राचीन पथ पर कदम रखा। वे शुरू में अभी भी चीजों का निरीक्षण करना चाहते थे, लेकिन उनके दिल आदित्य से आंदोलित थे। इससे वास्तव में आदित्य अवाक रह गए। साहस? तुम्हारा मतलब अज्ञानता और मूर्खता से है? दूसरी दिशा से एक मानव किसान हंसा। वह सेनलुओ अमर साम्राज्य से था। आदित्य ने जवाब देने की जहमत नहीं उठाई। दानव जाति और मानवता के विशेषज्ञ आगे बढ़ते रहे और कुछ असाधारण बड़े राक्षस थे जो खुद को उच्च स्थिति वाले व्यक्ति के रूप में देखते थे, यहाँ तक कि सामने तक चले गए और झुंड का नेतृत्व किया, अहंकार से बाहर निकल गए। मेरे पीछे खड़े हो जाओ। इस समय एक बूढ़ा रॉक राजा आदित्य के बोलने के साथ ही उसकी तरफ चला गया। आदित्य की विशाल आंखें झपक उठीं। यह अमर राजा साम्राज्य के मध्यचरण के चरम चरण में पुराने रॉक राजा का साधना आधार बेहद मजबूत था। हालांकि उन्हें जो दबाव सहना पड़ा वह भी अधिक था। जब उसने देखा कि आदित्य भी उसी जाति का है तो उसने आदित्य को बचाने में मदद करने का इरादा किया। बूम! सुनहरी उल्काएं आकाश से अचानक गिरी, सीटी की आवाज उत्सर्जित करते हुए एक भारी गुरुत्वाकर्षण द्वारा संचालित सर्वोच्च विनाशकारी शक्ति के साथ भीड़ की ओर मुंहतोड़ जवाब दिया। यह सिर्फ एक उल्का नहीं था बल्कि प्रभाव क्षेत्र का हमला था। यहाँ सभी की आवाजाही की गति प्रतिबंधित होने के कारण उनके पास इसे चकमा देने का कोई तरीका नहीं था। वे केवल सिर पर जवाबी कार्रवाई कर सकते थे। गोल्ड सन रेस के एक विशेषज्ञ ने सीधे तौर पर सुनहरे भाले पैदा किए, क्योंकि वे गिरते हुए उल्काओं में से कुछ को छेदते हुए बाहर की ओर निकले। हेवनहोल्ड रेस के विशेषज्ञ और भी अधिक निरंकुश थे, सीधे अपनी बाहों को उठाकर गिरते हुए उल्काओं को दूर भगाते थे। पैरागोन तलवार संप्रदाय के विशेषज्ञों के लिए उन्होंने चट्टानों को नष्ट करने के लिए अपनी पैरागोन तलवार क्यूई का इस्तेमाल किया। थंडर गॉड हॉल के विशेषज्ञों के लिए उन्होंने चट्टानों को अलग करने के लिए वज्रपात की शक्ति का उपयोग किया। और जियांग कबीले के लोगों के लिए उनके शरीर बड़े प्रकाश से चमके अरहत रूपों में परिवर्तित हो गए, जिससे उन्हें अस्थायी रूप से अविनाशी हीरे का शरीर मिला। एसके हार्ट मंदिर के विशेषज्ञों ने जियांग कबीले के समान तरीकों का इस्तेमाल किया। बुद्ध का प्रकाश आकाश में चला गया क्योंकि उन्होंने भी एक अविनाशी शरीर तकनीक का उपयोग किया। विभिन्न राक्षसों के लिए उनमें से प्रत्येक ने अपनी रक्षा करते हुए अपनी क्षमताओं का प्रदर्शन किया। आदित्य के सामने पुराने रॉक ने गिरने वाले बोल्डर को चीरते हुए एक प्रचंड हवा का कारण बना। यहां तक कि उसने अपनी ऊर्जा का एक हिस्सा आदित्य को अपने ऊपर गिरने वाली चट्टानों को तोड़ने में मदद करने के लिए विभाजित कर दिया, जिससे आदित्य, जिसने अपनी तैयारी की थी, वहां खड़ा हो गया, बेहद चौंक गया। इस पुराने रॉक राजा की प्रतिभा इतनी अधिक नहीं थी, लेकिन क्योंकि उसने लंबे समय तक खेती की थी, वह हवा के नियमों में बहुत कुशल था। हालांकि इसमें कुछ प्रयास लगे, वह अपने लिए उल्काओं को रोकने और यहां तक कि आदित्य की सहायता करने में सक्षम था। बहुत बहुत धन्यवाद, आदित्य की आवाज धीमी और कर्कश थी। बाद में और सावधान रहें। हम उसी जाति से नहीं हैं जो शाही गुट के सुनहरे पंखों वाली चट्टानें हैं।
हमारी प्रतिभा तुलना में कमतर है। यह देव पर्वत बहुत अथाह है और अनगिनत हमले किसी भी समय शुरू किए जा सकते हैं। हम दोनों एक ही नस्ल के हैं। अगर मैं कर सकता हूं तो मैं आपकी मदद करूंगा, लेकिन आपको कोशिश करनी होगी और साथ ही अधिक सतर्क भी रहना होगा। बूढ़ा रॉक धीमी आवाज में बोला। आदित्य को कुछ अच्छा लगा। दानव आमतौर पर क्रूर और क्रूर होते हैं, अक्सर अपनी जाति के सदस्यों के लिए भी। विशेषज्ञ आगे बढ़ते रहे। उसके बाद अलग अलग हमले शून्य से प्रकट हुए और उन पर निशाना साधा गया। पुराने रॉक ने वास्तव में ब्लॉक कर दिया और आदित्य के लिए कई बार किए। वह आदित्य के सामने चलता रहा और आदित्य को बहुत शर्मिंदगी महसूस हुई, यहाँ तक कि उसने बूढ़े रॉक को बताया कि वह इसे खुद संभाल सकता है। हालांकि पुराने रॉक ने आदित्य को हमलों का पूरा खामियाजा भुगतने से मना कर दिया। बूढ़े बंदर ने शांति से कहा, मैंने बहुत लंबे समय तक खेती की है और पहले से ही बहुत बूढ़ा हो गया हूँ। इस बार मेरा यहाँ आना मेरा आखिरी जुआ माना जा सकता है और मुझे इससे बहुत ज्यादा उम्मीद नहीं है। मैं यहाँ मर सकता हूँ, इस तथ्य के बावजूद कि मेरी खेती तुम्हारी खेती से ऊंची है। आप अभी युवा हैं, आपको बढ़ने के सभी अवसरों का लाभ उठाना होगा। कोशिश करो और अपनी कुछ ताकत बचाओ और क्या पता तुम्हें इस प्राचीन पथ पर चलने का मौका मिल जाए। यह सुनते ही आदित्य अवाक रह गए। जैसे जैसे वे आगे बढ़ते गए, हमले अधिक से अधिक हिंसक होते गए, लेकिन यहाँ के विशेषज्ञ अभी भी हमलों को रोकने में सक्षम थे। हालांकि आदित्य ने निब्बल्स की पवित्र संप्रदाय के एक विशेषज्ञ को मरते हुए देखा। मनुष्य के रूप में उसके शरीर की शक्ति पहले से ही राक्षसी पशुओं की तुलना में कमजोर थी। आखिरकार वह हमलों के दबाव में आ गया और यहीं उसकी मौत हो गई। हमलों के बाद हमले, ऐसा लग रहा था कि इसका कोई अंत नहीं है। प्राचीन मार्ग भी अंतहीन लंबा लग रहा था और बूढ़ा रॉक राजा पहले से ही कुछ थका हुआ था। वरिष्ठ, वास्तव में अब आपको मुझे ढाल देने की कोई आवश्यकता नहीं है। मैं इसे खुद संभाल सकता हूं। आदित्य ने ईमानदारी से बात की। आगे का रास्ता अभी भी लंबा है, बस अपनी ताकत बचाओ। बूढ़ा रॉक राजा बोला, क्या आप वास्तव में उम्मीद करते हैं कि एक साधारण रॉक अंत तक सभी तरह से दृढ़ रहने में सक्षम होगा? बूढ़ा आदमी, तुम अभी भी अब तक जीवित हो, यह पहले से ही एक अत्यंत अप्रत्याशित परिणाम है, इविल गॉड रेस के एक दानव ने मजाक में कहा। यहां तक कि उन्होंने खुद भी महसूस किया कि यह बेहद श्रमसाध्य था। यह सोचने के लिए कि यह बूढ़ा रॉक राजा अभी भी जीवित था। यह पुरानी अमर बात बहुत दिलचस्प है, एक आत्मा एओह से। उसने महसूस किया कि उसके सामने ये दो चट्टानें बेहद दिलचस्प थीं और उसका तरीका नाटक देखने जैसा था क्योंकि वह उन्हें देखता था। यदि तुम लोग मेरी जाति के हो तो हम तुम पर दया करके तुम्हारी सहायता कर सकते हैं। अफसोस की बात है कि सभी रॉक रेस ने हमें जमा नहीं किया है। एक शक्तिशाली जहरीला अदम्य अहंकार के साथ बोला। यह प्रारंभिक चरण का दानव राजा अभी भी जीवित है, जबकि हम सभी आगे बढ़ने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं।
उसके पास वास्तव में यह आसान है, एक मरते हुए बूढ़े पक्षी की पीठ के पीछे छिपकर। एक मानव ने उपहास किया। यह मानव पवित्र सूर्य संप्रदाय का कोई व्यक्ति था। उन्होंने महसूस किया कि आगे बढ़ना बेहद कठिन था क्योंकि बढ़ते दबाव और अधिक तीव्र हो गए थे। यह सोचने के लिए कि पुराना रॉक अभी भी जीवित था, जबकि युवा रॉक हरामी भी पुराने रॉक के संरक्षण के कारण सभी तरह से बच गया था। इससे वह अत्यंत दुखी हो गया। पुराने सीनियर का दृढ़ संकल्प और ताकत दोनों ही असाधारण हैं। तुम सब उसे क्यों बदनाम करते हो? आदित्य देख सकता था कि बूढ़ा रॉक राजा पहले से ही बहुत थका हुआ था। उसे अब भी इन राक्षसों और मनुष्यों द्वारा अपमान सहना पड़ा। इस समय खतरे की तीव्र भावना प्रकट हुई। शून्य से राक्षसी सफेद बाघों के कई अनुमान दिखाई दिए, जिससे स्वर्ग को हिला देने वाली दहाड़ निकली क्योंकि उन्होंने विशेषज्ञों के समूह को दौड़ाया। आदित्य से बोलते ही पुराने रॉक का भाव अतुलनीय रूप से भारी हो गया। सावधान, मैं करूंगा। सीनियर, कृपया अपना ख्याल रखें। आदित्य ने सिर हिलाया और जवाब दिया, हम आपको शुरू से ही खुद पर निर्भर रहना चाहिए था। भाड़ में जाओ। जब पुराने रॉक राजा ने सफेद बाघों के अनुमानों के खिलाफ लड़ाई लड़ी तो पवित्र सूर्य संप्रदाय के उस मानव ने वास्तव में पुराने रॉक की ओर सूरज की लपटों की एक गेंद को उड़ा दिया। विचलित पुराने रॉक को सूरज की लपटों के साथ साथ सफेद बाघों के हमलों से भी चोट लगी थी। एक क्षण बाद सूरज की लपटें तेज हो गईं और पुरानी चट्टान को पूरी तरह से ढक दिया। पुरानी चट्टान की पीड़ा की चीखों के बीच उसे जला दिया। वरिष्ठ आदित्य के भाव बदल गए। वह हिलना चाहता था, लेकिन जल्द ही उसे दबाव के एक अत्याचारी फटने का पता चला। वह बिल्कुल नहीं चल सकता था। उसकी क्रोधित टकटकी के नीचे बूढ़े रॉक राजा को उसकी आंखों के सामने जलाकर मार डाला गया था। आदित्य जो रौद्र रूप में था, उसने एक अत्यधिक ठंडी और भयानक राक्षसी ची को विकीर्ण किया। उसने सफेद बाघों के अनुमानों से हमलों को नजरअंदाज कर दिया। वह एक अचल पहाड़ की तरह खड़ा था। क्रोध की गर्जना के साथ तेज तलवारें वास्तव में प्रकट हुईं, उन सफेद बाघों के सिरों को छेदते हुए। पवित्र सूर्य संप्रदाय के उस विशेषज्ञ को घूरते हुए उसकी आंखें बर्फ की तरह थीं। क्यों? क्या आप दुखी हैं? पवित्र सूर्य संप्रदाय के विशेषज्ञ ने जब आदित्य की निगाह देखी तो ठंडेपन से तिरस्कार के साथ बोला, वह पुराना रॉक बहुत पहले मर जाना चाहिए था। मैं केवल उसे अपने गंतव्य पर पहले भेज रहा हूं। आप उसके पीछे छिप गए और इतने लंबे समय तक टिके रहे। यह सिर्फ हम में से बाकी लोगों का अपमान है। हालांकि आपके इस हमले को देखकर आपके पास कुछ ताकत और एक शक्तिशाली मांसल शरीर होना चाहिए। राक्षस आखिरकार राक्षस ही होते हैं। भले ही आप रॉक कबीले के शाही गुट से नहीं हैं, फिर भी आपका शरीर बेहद सख्त है। हालांकि इन आश्चर्यजनक हमलों को रोकना इतना आसान नहीं है, है ना? आदित्य ने जवाब देने की जहमत नहीं उठाई और उस मानव विशेषज्ञ को घूरता रहा। उस विशेषज्ञ के चेहरे पर तिरस्कार के भाव थे। यदि आप बदला लेना चाहते हैं तो मैं आपको किसी भी समय मार सकता हूं। आपको आग की लपटों के समुद्र में उस पुरानी चट्टान के साथ जाने देता हूं। क्या आप इसमें विश्वास करते हो? मैं करता हूं, मानव विशेषज्ञ को घूरते हुए आदित्य कर्कश स्वर में बोला। उसके बाद उसने अपनी नजर फेर ली और अब उसकी ओर नहीं देखा। हम पवित्र सूर्य संप्रदाय के उस विशेषज्ञ ने तिरस्कारपूर्वक सूंघा और अपने रास्ते पर चलता रहा।
वास्तव में वह आदित्य को मारने की जहमत भी नहीं उठा सकता था। केवल प्रारंभिक चरण के दानव राजा के लिए पुराने रॉक के संरक्षण के बिना यह निश्चित रूप से यहाँ मर जाएगा। उसे अभिनय करने की जहमत नहीं उठाई जा सकती थी। यदि आप अभी भी जीवित रह सकते हैं तो पथ पर चलते रहें। आपको कुछ अच्छा भाग्य प्राप्त हो सकता है और आप एक विकास का आनंद ले सकते हैं। उस समय आपके पास बदला लेने का मौका हो सकता है। यदि नहीं तो वे तुम्हें यहाँ कुचल देंगे, एक चींटी को कुचलने से कोई अंतर नहीं है। फोरोक जाति के विशेषज्ञ शांतिपूर्वक बोले। दैत्यों की जाति सदैव बलवानों की ओर देखती थी। अगर आदित्य विकसित हो सकता है तो उसके पास बदला लेने का मौका होगा। यदि उसके पास क्षमता नहीं थी तो वह अभी मर सकता है। उस पुराने रॉक को बहुत पहले मर जाना चाहिए था। वह अधिक समय तक सहन नहीं कर सका, फिर भी वह युवा रॉक को बचा रहा था। वह बस मौत को दावत दे रहा था। इविल आई रेस का एक बड़ा राक्षस ठंडेपन से बोला। उन सभी को इस बिंदु तक जीवित रहने के लिए बहुत प्रयास करना पड़ा, फिर भी पुराने रॉक राजा से सुरक्षा के कारण युवा रॉक इतनी आसानी से यहाँ तक पहुँचने में कामयाब रहे। इससे वे अत्यंत दुखी हुए, सभी ने इसे अपना अपमान समझा। आदित्य दूसरों की आवाज की परवाह नहीं करता था, मानो उसने उपहास और तिरस्कार के उनके शब्दों को नहीं सुना हो। यह स्थान अमर लोगों के अभिजात वर्ग के बड़े राक्षसों और मनुष्यों के लिए एकत्रित बिंदु था। साधारण पात्र कभी भी इस मुकाम तक नहीं पहुँच पाएँगे। रॉक फॉर्म में होने का कारण यह था कि वह लो प्रोफ़ाइल रखना चाहते थे। अगर वह अपने मूल रूप में यहाँ होते तो शायद इस मुकाम तक नहीं पहुँच पाते। साथ ही हर कोई जितना मज़बूत होगा, भविष्य के संघर्ष उतने ही क्रूर होंगे। इस समय सब कुछ अभी भी अपेक्षाकृत शांतिपूर्ण था, लेकिन एक बार संघर्ष शुरू होने के बाद किसी ने कोई दया नहीं दिखाई। जैसे ही उसके हृदय में हत्या का इरादा प्रकट हुआ, उसकी आँखों में एक ठंडी रोशनी चमक उठी। हालाँकि वह जानता था कि उसे अब क्या करना है, इसलिए जब वह आगे बढ़ा तो उसके कदम पहले की तरह दृढ़ थे। शून्य से आश्चर्यजनक हमले जारी रहे क्योंकि विशेषज्ञ विरोध और बचाव करते रहे। आदित्य ने पाया कि श्रेष्ठ रक्तवंश वाले वे राक्षस अत्यंत अत्याचारी थे। हालाँकि उनके लिए आगे बढ़ना कठिन था, वे हमलों को अनदेखा करने के लिए अपने सहज उपहारों पर निर्भर हो सकते थे क्योंकि वे आगे बढ़ते रहे। मनुष्यों के लिए उनकी प्रतिभा शानदार थी और उनके पास सहायता के लिए शक्तिशाली जन्मजात तकनीकें और कानून डोमेन थे क्योंकि वे जारी रहे। आदित्य हमेशा की तरह लो प्रोफ़ाइल थे, बेहद अगोचर। हर बार जब कोई हमला होता तो वह ऐसा जताता कि उसे इसका विरोध करने के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ता है। जब अन्य सभी विशेषज्ञों ने यह देखा तो उनकी आँखें ठंडे तिरस्कार से चमक उठीं और उनके होंठ उपहास में डूब गए। इस प्राचीन पथ पर आदित्य ने व्यक्तिगत रूप से कई विशेषज्ञों का पतन देखा था। यहाँ उनकी आवाजाही प्रतिबंधित थी और वे आगे बढ़ने के लिए केवल अपने शरीर की मजबूती के साथ साथ अपनी जन्मजात प्रतिभा पर निर्भर रह सकते थे।
यहाँ तक कि शाही गुटों के बड़े राक्षसों के लिए भी उनमें से बहुतों की मृत्यु भी हुई। डेमोंगोर पर्वत के शिखर पर आरोहण पथ के प्रकटन ने इसे ऐसा बना दिया कि कई राक्षसों का विकास होना तय था और इससे भी अधिक यहाँ मरेंगे। निर्जन पर्वतों के लिए यह एक क्रूर विकास था। और अमर लोगों के मनुष्यों के लिए जो इस मुकाम तक पहुँच सके वे सभी असाधारण चरित्र थे, लेकिन उनकी उपलब्धियाँ फिर भी सीमित होंगी। आखिरकार यह स्थान राक्षसों के लिए एक देव पर्वत था। नॉवलफुल डॉट कॉम द्वारा अपडेट किया गया। अंत में आदित्य, जो कि रोष रूप में था, इस रास्ते के अंत तक पहुँच गया। इस रास्ते को बहुत प्रयास के साथ तय किया गया था और जब वह अंततः बाहर निकल गया तो कई निगाहें उसकी ओर मुड़ी, जिनमें वे बड़े राक्षस और मानव कृषक भी शामिल थे, जो पहले उसके साथ यात्रा कर चुके थे। सभी की आँखें आश्चर्य से भर गईं। आप वास्तव में बच गए और रास्ते से बाहर निकलने में कामयाब रहे। पवित्र सूर्य संप्रदाय के उस विशेषज्ञ ने, जिसने पुराने रॉक राजा की हत्या की थी, उसकी आँखों में रुचि की अभिव्यक्ति थी। यहाँ तक कि पहले बोलने वाला फूरोक भी बेहद हैरान महसूस करता था। हालाँकि एक महान राक्षस को एक असाधारण दानव भी माना जा सकता है। आदित्य का रूप एक साधारण चट्टान का था, न कि सुनहरे पंखों वाले महान चट्टान का, जो कि रॉक जाति का शाही गुट है। वह इतनी आसानी से कैसे परीक्षा पास कर सकता है? ऐसा लगता है कि इस रॉक का भाग्य बहुत बुरा नहीं है। बूढ़े रॉक राजा की मृत्यु ने आखिरकार उसकी सहायता करने का प्रबंधन किया। इविल गॉड रेस के एक विशेषज्ञ ने शांति से बात की, जितने लोगों ने सहमति में सिर हिलाया। ऐसा लगता है कि पुराने रॉक की मौत व्यर्थ नहीं थी। लेकिन फिर भी आदित्य अभी भी मृत्यु के पथ पर था। उसका साधना आधार आखिरकार केवल प्रारंभिक चरण में था, वह आगे बढ़ने के योग्य नहीं था। आदित्य ने उसके सामने नजर डाली। यहाँ कई विशेषज्ञ इकट्ठे थे, जिनमें कुछ दैत्य और अमर सम्राट भी थे। वे सबसे दूर के बिंदु पर खड़े थे और एक और रास्ते पर नजर गड़ाए हुए थे जो डेमोंगोर पर्वत के शिखर तक जाता था। वहाँ पर कई शक्तिशाली बड़े राक्षस पहरा दे रहे थे। ये बड़े राक्षस उजाड़ पर्वत श्रृंखला से नहीं थे, बल्कि इस जगह के रक्षक थे। ऐसा लगता था कि उनके पास कोई जीवन शक्ति नहीं थी, लेकिन उनमें से प्रत्येक ने एक भयानक आभा बिखेरी। वे इस जगह से उत्पन्न कठपुतली राक्षस लग रहे थे, इस चौकी की रखवाली कर रहे थे, जो चढ़ने की मांग कर रहे थे, उन्हें रोक रहे थे। इससे पहले कुछ शक्तिशाली राक्षसी जानवर थे जिन्होंने कोशिश की, लेकिन वे सभी पीछे हट गए, बाल बाल बच गए। इतने सारे सम्राट रैंक वाले पात्र हैं, आदित्य के मन में एक धक्का सा लगा। अमर सम्राटों की गति अत्यंत तीव्र थी। अमर राजाओं के इस स्थान पर पैर रखने से पहले ही वे सभी यहाँ आ चुके थे। उन्होंने देखा कि सदाबहार अमर सम्राट, साथ ही साथ कुछ असाधारण शिखर स्तर के अमर सम्राट भी यहाँ थे। उनमें से एक ने पवित्रता का भाव बिखेरा था और वहां खड़े रहकर ही बेहद चमकदार था, चरम सीमा तक सुंदर। इस तरह की सुंदरता वास्तव में उत्तरी क्षेत्रों की नंबर एक सुंदरता बेमिंग युहुआंग से कम नहीं थी। उस मायके के पीछे आदित्य को कुछ जानी पहचानी आकृतियां दिखीं। वे कोई और नहीं बल्कि नानफेंग गुहोंग और दक्षिणी फीनिक्स कबीले की अन्य पवित्र युवतियां थीं।
क्या वह दक्षिणी फीनिक्स मातृसत्ता है? आदित्य ने सोचा। यहाँ तक कि दक्षिणी फीनिक्स कबीले के मुखिया भी व्यक्तिगत रूप से यहाँ पहुँचे थे। दक्षिणी फीनिक्स कबीले में स्वाभाविक रूप से एक फीनिक्स की रक्तरेखा थी और उसका दानव जाति के साथ संबंध था। यह समझ में आ रहा था कि वह यहाँ क्यों आएगी। अभी उजाड़ पर्वत श्रृंखला के बड़े राक्षस इस घटना के कारण ऊपर उठने की कगार पर थे, जिससे उन्हें विकास का मौका मिल रहा था। पवित्र अकादमी अमर लोकों में भी प्रकट हुई है। प्रत्येक प्रमुख शक्ति आने वाले परिवर्तनों को महसूस कर सकती थी और जानती थी कि अमर लोगों की स्थिति जल्द ही अराजकता में आ जाएगी। उन्हें खुद को मज़बूत करना था और सबसे बुरे के लिए तैयार रहना था। न केवल दक्षिणी फीनिक्स मातृसत्ता का आगमन हुआ है, बल्कि यहाँ तक कि बेमिंग युहुआंग भी यहाँ आया था। वह एक अधेड़ उम्र के आदमी के पीछे खड़ी थी। इस अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने एक अतुलनीय भावना, अतुलनीय राजसी को विकीर्ण किया। वह कोई और नहीं बल्कि डार्क नॉर्थ अमर सम्राट थे, जिनसे आदित्य पहले मिल चुके थे। साथ ही पेई किंग, जिसकी आदित्य से दुश्मनी थी, भी मौजूद था। वह एक बूढ़े आदमी के पीछे खड़ा था। बूढ़े आदमी की आभा अलौकिक लेकिन बेहद अत्याचारी थी। वह पी किंग, एक शिखरचरण अमर सम्राट का स्वामी होना चाहिए। हालाँकि उन्होंने किसी भी क्षेत्र पर कोई दावा नहीं किया, लेकिन उनके कई शिष्य और महान प्रभाव थे, जो डार्क नॉर्थ अमर सम्राट के साथ समान आधार पर खड़े होने में सक्षम थे। इनके अलावा यहाँ अन्य अमर सम्राट भी हुए थे। स्वाभाविक रूप से दानव सम्राटों की संख्या अधिक थी और उनके प्रभामंडल ने अधिक शक्तिशाली महसूस किया। प्रत्येक एक उजाड़ जानवर भगवान के समान था, जो कि आसमान को हिला सकता था। हर कोई उद्गम का मार्ग कब खोला जा सकता है? हम यहाँ कई घंटों से इंतज़ार कर रहे हैं। किसी ने पूछा। अभी भी कुछ ऐसे हैं जो अभी तक नहीं आए हैं। जब सब यहाँ होंगे तो रास्ता स्वाभाविक रूप से खुल जाएगा। अब ज़्यादा पूछने की ज़रूरत नहीं है, उत्तर में एक अलौकिक आवाज़ आई। यहाँ हर कोई एक सर्वोच्च विशेषज्ञ था और स्वाभाविक रूप से धैर्य की कमी नहीं होगी। बात बस इतनी थी कि वे डेमोंगोर पर्वत के शिखर तक पहुँचने के संबंध में बहुत अधिक प्रत्याशा से भरे हुए थे। लोग यह भी अनुमान लगा रहे थे कि यह आवाज़ कहाँ से आई है। क्या ऐसा हो सकता है कि डेमोंगोर पर्वत संवेदनशील था? हालाँकि इस रहस्यमय पर्वत के प्रति चाहे कुछ भी हो जाए, वे इसके बारे में बहुत आश्चर्यचकित नहीं होंगे। इस स्थान पर यहाँ तक कि एक सर्वोच्च शिखर चरण का अमर राजा भी अदृश्य होगा, केवल प्रारंभिक चरण की रौक की तो बात ही छोड़ दें। आदित्य पीछे खड़े होकर इन परम चरित्रों को देख रहे थे, जैसे उनकी आँखों में एक हल्का तेज चमक गया हो। अचानक उसने एक अत्यंत शक्तिशाली नौ सिर वाले दानव सम्राट की दिशा की ओर देखा। नौ सिरों में से प्रत्येक एक राक्षस देवता की तरह था, जिसमें आकाश को भस्म करने की क्षमता थी। इस दानव सम्राट के कंधों पर वास्तव में एक बर्फसफेद छोटा पिल्ला था, जो कुछ हास्यपूर्ण दिखाई दे रहा था, हालाँकि पिल्ला को यहाँ दिखाई नहीं देना चाहिए था। ब्रह्मा स्वर्गीय सम्राट आदित्य की दृष्टि उस महादैत्य पर पड़ी। यह राक्षस वास्तव में ब्रह्मा स्वर्गीय सम्राट की मूर्ति जैसा दिखता था, जिसे उसने प्राचीन सम्राटों के शहर में देखा था। क्या ऐसा हो सकता है कि लिटिल रास्कल की जाति का ब्रह्मा स्वर्गीय सम्राट के साथ संबंध था? यह सोचना कि भयावह ब्रह्मा स्वर्गीय सम्राट जो एक बार पूरे अमर लोकों पर हावी था, वास्तव में एक राक्षस सम्राट था।
दूसरे कंधे पर यातना थी। इसके अलावा वह और लिटिल रास्कल दोनों वास्तव में पहले से ही राक्षस राजा के दायरे में थे। ऐसा लगता है कि इस सर्वोच्च बलवान दानव सम्राट ने उन्हें अत्यंत सौभाग्य का उपहार दिया। डेमोंगोर पर्वत पर मिले भाग्यशाली अवसरों के अलावा वे दोनों स्पष्ट रूप से विकसित हुए हैं, आदित्य ने चुपचाप सोचा। यह देवता पर्वत उजाड़ पर्वत श्रृंखला में नंबर एक किंवदंती था। इतने शक्तिशाली दानव सम्राट की रक्षा के साथ लिटिल रास्कल और पेरगिटरी कैसे विकसित नहीं हो सकते थे। नन्हे बदमाश ने चुपके से आदित्य की तरफ आंख मारते हुए एक नजर डाली। आदित्य ने थोड़ा सिर हिलाया, लेकिन किसी ने उसकी सूक्ष्म हरकतों पर ध्यान नहीं दिया। उसके बाद अभी भी ऐसे विशेषज्ञ थे जो पिछले मार्ग से बाहर आए थे। आगे के आरोहण का मार्ग अभी भी बंद था। ऐसा लगता था कि जिस रास्ते पर वे पहले गए थे वह पहाड़ पर चढ़ने के योग्य होने के लिए उनके लिए सिर्फ एक परीक्षा थी। इसलिए डेमोंगोर पर्वत की आत्मा ने जानबूझकर सभी को यहां आने तक इंतजार कराया। आदित्य चुपचाप एक तरफ चला गया और खेती में आंखें बंद करके लेट गया। यहाँ एक साधारण चट्टान के अस्तित्व के बारे में किसी को परवाह नहीं होगी। साधना की यह अवधि काफी समय तक चली और अंत में देव पर्वत के शिखर से एक उज्ज्वल प्रकाश चमक उठा। जैसे ही स्वर्गारोहण का अंतिम मार्ग खुला, एक असीम और रहस्यमय आभा बिखेरता हुआ। जब सम्राट बिना किसी हिचकिचाहट के स्वर्गारोहण के मार्ग में प्रवेश कर रहे थे तो शक्तिशाली आभामंडल उनसे बाहर निकल आया। दानव सम्राटों के लिए यह उनके लिए सुधरने का एक दुर्लभ अवसर था। मनुष्यों के लिए भले ही वे कोई लाभ प्राप्त नहीं कर सके, फिर भी वे उजाड़ पर्वतों के इस पौराणिक स्थान पर खुद को देखना चाहते थे। सभी विशेषज्ञ एक एक करके अंदर गए। आदित्य, जो एक नृशंस रूप में था, भी खड़ा हो गया और दूसरों के पीछे पीछे चुपचाप चला गया। जैसे ही उन्होंने प्रवेश किया, उन्होंने देखा कि उनके पहले के कई विशेषज्ञों को एक सीलबंद युद्ध क्षेत्र में टेलीपोर्ट किया गया था। अनगिनत दुष्ट आत्माओं को चारों ओर देखा जा सकता था और उनके खिलाफ जीतना निस्संदेह आगे बढ़ने की परीक्षा थी। अगले ही पल आदित्य ने केवल एक भयानक ऊर्जा को अपने चारों ओर लपेटते हुए महसूस किया, क्योंकि वह भी एक अलग स्थान पर लाया गया था। यहाँ उनके लिए कोई कानून ऊर्जा इकट्ठा करने का कोई तरीका नहीं था। वह केवल अपने शरीर के भीतर सूक्ष्म ऊर्जा की वर्तमान मात्रा के साथ साथ अपने शरीर की ताकत पर निर्भर कर सकता था। डेमोंगोर पर्वत की चोटी तक आगे बढ़ना इतना आसान नहीं होगा।